नमस्कार साथियों, मैं धर्मेंद्र आप सभी का Dharmendra sir maths में हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज हम पढ़ने वाले हैं very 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 important topic जिसका नाम है मिश्रण और alligation. बिल्कुल मिश्रण के जो क्वेश्चन हमारे एग्जाम में हमसे पूछे जाते हैं उन्हीं सब क्वेश्चंस पे आज हम बात करने वाले। बड़े ही प्यारे क्वेश्चन है, बड़े ही प्यारे कॉन्सेप्ट है। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन क्वेश्चंस को जब हमसे पूछा जाता है तो हमें कभी-कभी स्ट्रेटेजी नहीं पता होती कि हमें कैसे सॉल्व करना है। तो आप इन सब स्ट्रेटेजीज को जानिएगा, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट जो है वो सभी चैप्टर्स में कहीं ना कहीं यूज आता है। क्योंकि क्वेश्चन को ईजी करने के लिए जहां पर हम इक्वेशन ड्रॉ करते हैं उन इक्वेशन की जगह हम alligation का यूज करते हैं। काफ़ी क्वेश्चन जब मैंने करवाए हैं आप लोगों को, चाहे Percentage में चाहे profit and loss में, simple interest में, अगर हमने काफ़ी काफ़ी क्वेश्चन हम लोगों ने किए हैं, रेशियो प्रोपोर्शन हमने किए हैं जिसको हमने alligation की फॉर्म में किया था, तो आज हम उन सभी को एक साथ मिक्स का मिक्स के रूप में पढ़ने वाले हैं और बहुत ही प्यारे प्यारे कॉन्सेप्ट है। डेफिनेटली आपको बहुत मजा आने वाला है। तो आज की क्लास आपके लिए खासकर इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इसके सारे क्वेश्चन आप पढ़िएगा डेफिनेटली और दोस्तों से जरूर शेयर करिएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का पहले क्वेश्चन से। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या है, पढ़ते हैं इसको। तो क्या है, छह पॉइंट बीस रुपये प्रति किलोग्राम वाले चावल के साथ आठ पॉइंट बीस रुपये प्रति किलोग्राम वाले चावल को किस अनुपात में मिलाकर बेचा जाए कि नए मिश्रण का मूल्य कितना हो जाए, सात पॉइंट बीस रुपये हो जाए। यानी यहाँ पर दो तरह की चीज़ें आपको मिलानी है। जब दो तरह की चीज़ें आपको मिलानी हो, जैसे पहली जिसको मिलाना है तो उसका प्राइस है आपके पास छः पॉइंट बीस और दूसरी जिसको आपको मिलाना है उसका प्राइस है अपने पास आठ पॉइंट बीस। इन दोनों को इस तरह से मिलाना है कि मिलाकर जो नया प्राइस है वो क्या बन जाए, सात पॉइंट बीस बन जाए। तो अगर आप इसमें इसको घटाएंगे तो एक आएगा और इसमें इसको घटाएंगे तो क्या आएगा, एक आएगा। तो यहाँ पर अनुपात क्या आया, अनुपात आएगा एक अनुपात एक। तो जिन दोनों को आपको मिलाना है उन दोनों का वैल्यू आपके पास होना चाहिए। ओवरऑल वैल्यू जो आपने जिसको मिलाकर बनाया है उसका वैल्यू आपके पास होना चाहिए। और इन दोनों को मिलाकर जो ये अलग-अलग वैल्यूज दोनों की है, इनको मिलाकर ये वैल्यू बनानी है। तो ऐसे आपको वैल्यू रखनी है और तीसरी वैल्यू बीच में रखनी है। इसको यूज़ करने के लिए आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि alligation कब यूज़ हो सकता है। alligation यूज़ होने के लिए सबसे पहली चीज़ तो इन तीनों की कैटेगरी क्या होनी चाहिए दोस्तों, सेम होनी चाहिए। सेम का मतलब क्या है कि अगर ये क्रय मूल्य, ये क्रय मूल्य तो ये भी क्या हो, क्रय मूल्य। अगर ये विक्रय मूल्य, ये विक्रय मूल्य तो ये भी क्या होगा, विक्रय मूल्य होगा। बिल्कुल। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि तीनों की वैल्यू कंडीशन क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, कैटेगरी सेम होनी चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर क्या है कि ये वाला प्राइस यानी जो ओवरऑल प्राइस है जिसमें हमने या तो जिसको हमने बनाया है या फिर जिसको हमने दो भागों में तोड़ा है, उस वो वैल्यू एक से ज़्यादा और एक से हमेशा कम होगी, तभी ये काम करेगा। तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि ये अनुपात किसका निकलेगा, ये अनुपात दोस्तों उसका निकलेगा जिस पर ये वैल्यू डिपेंडेंट है। जैसे कि ये हमारे पास क्या है, प्रति किलोग्राम का मूल्य है यानी औसत मूल्य है। औसत मूल्य क्या होता है, टोटल बटा संख्या। तो नीचे यानी संख्या यानी जो वजन होगा उसका अनुपात निकलेगा। तो यहाँ पर कुछ चीजें मैं आपको बता देता हूँ आपको जो आपको ध्यान रहे। जैसे कि औसत की बात करें तो औसत जिसका निकाला जा रहा है, जैसे मान लीजिए औसत अगर आपको उसका निकाला जा रहा है तो इसमें नीचे कुल वजन होगा। कुल वजन का मतलब यहाँ पर जैसे इस क्वेश्चन की बात करें तो वजन का अनुपात निकलेगा, ठीक है। कभी-कभी औसत में जब हम बात करें तो हम जैसे खिलाड़ी के ऊपर बात करें या व्यक्ति के ऊपर बात करें तो नीचे कुल संख्या निकलेगी हमारे पास। क्या निकलेगी दोस्तों, कुल संख्या निकलेगी हमारे पास। इसके अलावा हम बात करें अगर आप profit and loss परसेंट की बात करें, किसकी बात करें, profit and loss परसेंट की बात करें, तो आप कैसे निकालते हैं Percentage, प्रॉफिट बटा सीपी, ठीक है, गुणा सौ। तो यहाँ पर हमेशा किसका निकलेगा, सीपी का निकलेगा। यहाँ पर संख्या था ही, यहाँ वजन था ही। इसके अलावा जैसे हम लोग बात करें चाल की, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, तो बटे में क्या होगा समय, तो यहाँ पर समय का अनुपात निकलेगा। वैसे अगर मैं बात करूँ यहाँ पर simple interest की बात करूँ तो रेट ऑफ इंटरेस्ट किस पर निकलता है, अगर मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ यूज कर रहा हूँ तो किस पर निकलता है, वो हमेशा, हमेशा हमारा प्रिंसिपल पर निकलता है, तो प्रिंसिपल का अनुपात निकलेगा। तो इस तरह से इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, एक अनुपात एक आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हमने निकाल लिया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो क्या है, पढ़ते हैं। क्या लिखा हुआ है, एक व्यापारी के पास 100 किलोग्राम चीनी थी। ये बहुत ही आसान कॉन्सेप्ट है, बहुत इजीली यानी चुटकियों में इसका आंसर निकलेगा, समय खराब नहीं होगा। बस पूरे लेक्चर्स को पूरा लेक्चर पढ़िएगा, क्योंकि यहाँ पर काफी सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको किसी न किसी एग्जाम में दिख जाएंगे, तो उनके तरीके को समझना है, हमें ईजी करना है, वही हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। एक व्यापारी के पास 100 किलोग्राम चीनी थी, इसमें से कुछ चीनी सात परसेंट लाभ पर बेची गई तथा शेष चीनी सत्रह परसेंट लाभ पर बेची गई, ठीक है। कुल व्यापार में दस परसेंट लाभ हुआ, यानी एक हिस्सा गया सात परसेंट लाभ से, दूसरा हिस्सा गया सत्रह परसेंट लाभ से, ओवरऑल दस परसेंट लाभ हुआ। तो इसको घटाएंगे तो यहाँ पर आएगा सात और यहाँ पर घटाया तो क्या आया अपने पास तीन, तो सात अनुपात तीन हमारे पास वैल्यू निकल के आई। तो क्या पूछ रहे हैं, सत्रह परसेंट लाभ पर उसने कितनी चीनी बेची, तो सत्रह परसेंट लाभ पर तीसरा हिस्सा बेचा, तो तीन बटे टोटल कितना है दस, दस कैसे आया, सात और तीन मिला के दस आ गया, जबकि सौ किलोग्राम चीनी उसने बताई है, तो सौ का मान निक-, तीन का मान निकालेंगे तो तीस किलोग्राम इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। तो चलिए आप भी मेरे साथ साथ करते रहिए इन क्वेश्चंस को, डेफिनेटली बहुत आसान है, आपको मजा आएगा इन क्वेश्चनों को करने में। क्वेश्चन नंबर चार, तीन क्या है, एक दुकानदार पचास किलोग्राम चीनी चौदह रुपए की दर से और दूसरे प्रकार की चीनी सोलह रुपए प्रति किलोग्राम की दर से खरीद कर मिश्रित करता है। यदि इस मिश्रण को अट्ठारह रुपए प्रति किलोग्राम से बेचकर, ये ध्यान रखिएगा ये वर्ड आ गया, ये सेलिंग प्राइस है, ये दोनों मूल्य हैं अट्ठारह, और वैसे भी अट्ठारह बीच में रख नहीं सकता था, कारण क्योंकि अट्ठारह और चौदह, चौदह और सोलह के बीच में अट्ठारह नहीं आता। वह बीस परसेंट लाभ अर्जित करता है, अट्ठारह में बेचा और बीस परसेंट का लाभ प्राप्त हुआ, तो बताओ दूसरे प्रकार की चीनी कितनी मिश्रित की थी, ये आपसे पूछ रहा है। तो यहाँ पर आप देखो, पहले इस अट्ठारह को कॉस्ट में बदलो, तो मुझे यहाँ कॉस्ट प्राइस निकालना है दोस्तों, तो अट्ठारह को बेचकर मुझे बीस परसेंट का लाभ, तो एक सौ बीस गुणा सौ, तो यहाँ पर आप दो, देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे, पाँच, ये हो गया छः, छः से काटा तीन, तो क्रय मूल्य आ गया पंद्रह रुपये। इसका मतलब आ गया क्रय मूल्य क्या है पंद्रह रुपये। तो पहले प्रकार की चीनी कितनी चौदह की, दूसरी प्रकार की सोलह की, और ओवरऑल कितना हुआ पंद्रह का। तो घटाइए एक, घटाइए एक, तो यहाँ पर एक अनुपात एक में चीनी को क्या किया आपने, पचास किलोग्राम चीनी चौदह रुपये की दर से, यानी पहली पचास किलोग्राम है तो दूसरी भी क्या होगी, ये पचास किलोग्राम है तो बेटा ये भी क्या होगा पचास किलोग्राम। तो इसका आंसर क्या होगा ऑप्शन सी, इसका क्या होगा करेक्ट जवाब होगा। तो इस तरह से इसका आंसर निकाल सकते हैं आप क्वेश्चन नंबर थर्ड का। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या है कि बयालीस पैसे प्रति किलोग्राम का कितना नमक चौबीस पैसे प्रति किलोग्राम नमक के साथ मिलाना चाहिए कि मिश्रण को चालीस पैसे प्रति किलोग्राम से बेचकर पच्चीस परसेंट का लाभ प्राप्त हो सके। तो यहाँ पर सेम कॉन्सेप्ट वही आ गया जो पहले किया था। देखो पैंतालीस पैसे के भाव से बेचा है, यानी सेलिंग प्राइस है, और कितने का लाभ हुआ, पच्चीस परसेंट का। तो यहाँ पर अगर हम निकालेंगे सीपी तो यहाँ पर देखिए आप, तो चालीस पैसे जो है वो एक सौ पच्चीस के बराबर है, ठीक है, गुणा सौ का मान निकाल लीजिए, तो यहाँ पर इसको काटा चार, ये पाँच, पाँच से काटा इसको आठ, तो ये आगे बत्तीस पैसे, बत्तीस पैसे प्रति किलोग्राम जो हमारे पास नमक का मूल्य आया ओवरऑल, जबकि एक कितना, एक है बयालीस और दूसरा है चौबीस और ओवरऑल है बत्तीस, तो इसको घटाएंगे तो यहाँ पर बत्तीस में से चौबीस गया तो बेटा आएगा आठ, और बयालीस में से बत्तीस गया तो यहाँ पर कितना आएगा दोस्तों दस, यानी चार अनुपात पाँच इसका रेशो आएगा। अब क्या बोला, जबकि कुल मिश्रण की मात्रा क्या है, पैंतालीस किलोग्राम है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल मिश्रण पैंतालीस किलोग्राम है, तो चार और पाँच नौ, और पूछ क्या रहा है यहाँ पर, पूछ रहा है कि आ, बोल रहा है बयालीस पैसे वाले का पूछ रहा है ना, बयालीस पैसे का कितना, तो बयालीस वाला हिस्सा कितना है, चौथा हिस्सा, तो चार बटे नौ और गुणा कितना हो गया, गुणा हो गया फोर्टी फाइव, तो यहाँ पर इसको काट लीजिए पाँच, तो पाँच चौक बीस किलोग्राम इसका क्या होगा, राइट आंसर हो गया। तो क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़िए, आंसर आपका चुटकियों में आएगा, सेकंडों में आंसर आएगा और आप बहुत इजीली कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है, एक कक्षा में, एक कक्षा में कुल लड़के और लड़कियों की संख्या पचास है, कुल लड़के लड़की कितने हैं, पचास है, उनके बीच इकतालीस रुपए इस प्रकार बांटे जाते हैं कि प्रत्येक लड़के को नब्बे पैसे और प्रत्येक लड़की को पैंसठ पैसे प्राप्त हुए, तो लड़कियों की संख्या ज्ञात करो। ये भी बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। तो देखो यहाँ पर इकतालीस रुपए सभी को प्राप्त हो रहे हैं, इकतालीस रुपए सभी को मिल रहे हैं, इसका मतलब है ओवरऑल एवरेज एक बच्चे में कितना मिल रहा है, तो इकतालीस सौ पैसे कर लेता हूँ, डिवाइडेड बाय पचास कर दिया, तो यहाँ पर निकल के आया बयासी पैसे, यानी इसका मतलब एवरेज एक बच्चे को कितना मिल रहा है, बयासी पैसे। अब देखो पहले लड़के को अगर हम देखें तो नब्बे पैसे मिल रहे हैं, लड़की को कितने मिल रहे हैं, पैंसठ पैसे, और ओवरऑल कितने मिल रहे हैं, बयासी, तो घटाएंगे तो आएगा सत्रह, और इसको घटाया तो कितना आया आठ, तो सत्रह अनुपात आठ, यानी अगर ये बॉयज़ हैं नब्बे पैसे बॉयज़ को मिल रहे हैं, गर्ल्स को कितने मिल रहे हैं, पैंसठ पैसे, तो इसका मतलब है लड़की अगर सत्रह होते तो लड़कियां कितनी होती है आठ, टोटल कितना हुआ सत्रह और आठ पच्चीस, तो इसका मतलब लड़कियों की संख्या पूछ रहा है, तो लड़की है आठ, टोटल कितनी है पच्चीस, और गुणा किसका मान दे रखा है अपन को पचास संख्या दे रखी है, तो यहाँ पर दो बार, तो आठ दूनी सोलह, यानी लड़कियों की संख्या कितनी आ गई सोलह, यानी बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है सोलह, और लड़के कितने होंगे, लड़के पूछेगा तो लड़के होगा चौंतीस। चलिए क्वेश्चन नंबर छह की बात करें, एक धातु ए तथा बी, नहीं ए तथा नहीं, ए बी से, ए बी से बीस गुना भारी है तथा एक अन्य धातु सी बी से पैंतीस गुना भारी है, ए तथा सी को किस अनुपात में मिलाया जाए कि दोनों मिश्रण बी से पच्चीस गुना भारी हो जाए। तो देखो यहाँ पर हम देख सकते हैं पहला हिस्सा बीस गुना भारी है, दूसरा गुना पैंतीस, दूसरा हिस्सा पैंतीस गुना भारी है और बनाया जो पच्चीस गुना भारी है। तो बस ये सिंपल क्वेश्चन है, यानी एक पर्टिकुलर वैल्यू के अकॉर्डिंग क्वेश्चन चल रहा है, तो आप इजीली alligation लगाकर आंसर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर आया दस और यहाँ पर आया पाँच, तो अनुपात कितना आया दो अनुपात एक, यानी ऑप्शन डी इसका करेक्ट जवाब है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सात क्या है, एक परीक्षा में कुल बारह सौ छात्रों के आठ सौ बारह सौ छात्रों में अस्सी परसेंट लड़के तथा सत्तर परसेंट लड़कियाँ पास हुई, यानी लड़कियाँ अस्सी परसेंट, लड़के अस्सी परसेंट और लड़कियाँ सत्तर परसेंट पास हुई। यदि पास करने वाले छात्रों का Percentage कितना है, पिचहत्तर परसेंट, यानी सभी का कितना है, पिचहत्तर परसेंट आपको दे रखा है। तो पूछ रहा है सम्मिलित लड़कों की संख्या ज्ञात करो, तो अस्सी एक ग्रुप का, दूसरे का सत्तर और ओवरऑल पिचहत्तर, तो माइनस करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आएगा पाँच, यहाँ भी आएगा पाँच, तो पाँच और पाँच का अनुपात एक अनुपात एक, यानी बारह सौ छात्र हैं तो एक अनुपात एक में बांट लो तो छह सौ छह सौ इसका आंसर क्या होगा, बिल्कुल ऑप्शन सी इसका करेक्ट जवाब होगा। तो आसान सा आंसर निकल गया इसका। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला आठ देखते हैं क्या है। क्या कह रहा है कि एक दुकानदार सस्ते किस्म और महंगे किस्म की दालें दो अनुपात तीन के अनुपात में मिश्रित करता है। क्या मतलब है इसका कि अगर सस्ते किस्म की दाल अगर दो किलो है, ठीक है, और महंगी किस्म की दाल कितना किलो मान लो तीन किलो है, अब इस मिश्रण को बाईस रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बेचकर वह दस परसेंट का लाभ कमाता है। इसको आप अब देखो डायरेक्ट भी कर सकते हो, alligation से भी कर सकते हो। अब बोल रहा है बाईस रुपये में बेचा तो दस परसेंट का लाभ कमाया, यानी ये कॉस्ट प्राइस नहीं है, तो पहले कॉस्ट प्राइस निकाल लेते हैं इसका। तो बेटा बाईस यहाँ किसके बराबर है, दस परसेंट लाभ, एक सौ दस के बराबर गुणा सौ, तो आ गया क्रय मूल्य आ गया बीस रुपये। अब क्या कह रहा है, यदि सस्ते किस्म की दाल का क्रय मूल्य कितना है चौदह रुपये हो तो महंगी किस्म की दाल का मूल्य क्या होगा। अब आपसे पूछ रहा है, तो देखो सस्ते किस्म की दाल का मूल्य कितना है बेटा अपने पास चौदह रुपये, ये अपने को पहला हिस्सा दे रखा है, दूसरा हिस्सा मेरे पास नहीं है क्योंकि महंगी किस्म की दाल नहीं है, पर ओवरऑल कितना है बेटा अपने पास बीस रुपये। देखो ओवरऑल कितना है बीस रुपये, लेकिन ध्यान रखिए यहाँ पर आपकी बार अनुपात दे रखा है, उल्टा दे रखा है, तो जब भी आपको उल्टा दे रखा हो, अनुपात दे रखा हो, तो क्या करो आप, आप एक छोटा सा काम करो, पहले तो समझ लो इसको कि चौदह और बीस का अंतर कितना अच्छा है, तो यह छः है। अगर ये छः तीन के बराबर है तो बताओ दो किसके बराबर होगा, चार के बराबर होगा, और बीस अगर चार है तो ये कितना होगा बेटा चौबीस होगा। क्या होगा, चौबीस होगा। क्योंकि अगर आपके दिमाग में कि सर सोलह रखते तो क्या होता बेटा, सोलह रखने पर चार तो आता, पर ये मान दोनों से ज़्यादा नहीं हो सकता, ये बात हमें पता होनी चाहिए। यानी बीस चौदह से ज़्यादा है तो ये बीस जो है अगले नंबर से कम होगा, तो यहाँ पर बीस और चार चौबीस, यानी इसका मतलब हो गया चौबीस रुपये किलोग्राम इसका मूल्य आ गया। यानी ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर आठ में ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है, शराब से भरे एक ग्लास में चालीस परसेंट अल्कोहल, इसमें शराब के कुछ भाग के स्थान पर उन्नीस परसेंट अल्कोहल वाला द्रव बदल देने से नए द्रव में छब्बीस परसेंट अल्कोहल हो जाता है। शराब के कितने भाग को नए द्रव में बदला गया? ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखो मैंने कल जो लास्ट वीडियो था मेरा रेशियो प्रोपोर्शन वाला, उसमें मैंने आपको समझाया था कि दोस्तों यहाँ पर क्या होना है। यहाँ पर देखो मिश्रण जब मिला हुआ है तो उस मिश्रण में अभी कितना परसेंट अल्कोहल है, चालीस परसेंट अल्कोहल है। इसका मतलब ये है कि वो चालीस परसेंट अल्कोहल अगर उसमें से कुछ भाग निकाल भी लूंगा तब भी अल्कोहल की मात्रा तो चालीस परसेंट ही रहने वाली, क्योंकि जब मिक्स करते हैं तो सब जगह वेटेज क्या रहता है, समान रहता है। तो देखो पहला भाग जो है, पहले भाग में जो भी बचा उसमें चालीस परसेंट अल्कोहल है, दूसरे भाग में उन्नीस परसेंट अल्कोहल है, ओवरऑल छब्बीस परसेंट अल्कोहल है। तो अगर इसमें इसको घटाया तो ये आ गया सात, इसमें इसको घटाया तो आया चौदह। इसका मतलब है आपने मिलाया किस अनुपात में, एक अनुपात दो में। इसका मतलब क्या है कि बेटा अगर ये वाला हिस्सा जो पहले वाला था वो एक है और जो नया मिलाया वो कितना है दो, तो इसका मतलब है देखो क्या लिखा, कुछ भाग के स्थान पर कुछ भाग निकाला और उसके जब रिप्लेस किया तो कितना भाग डाला आपने दो, तो मतलब निकाला कितना था, निकाला भी हमने दो हिस्सा ही होगा, कितने में से, तीन में से, तो दो तिहाई भाग निकाला गया और दो, दो तिहाई भाग बदला गया, तो वही हमारा क्या होगा, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस क्या है, शुद्ध घी की कीमत सौ रुपये प्रति किलोग्राम है, पचास रुपये प्रति किलोग्राम का वनस्पति तेल मिश्रित कर एक दुकानदार इसे छियानवे रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बेचता है, जिससे बीस परसेंट का लाभ कमाता है। तो क्या कह रहा है, मिश्रण का अनुपात ज्ञात करो। अब सेम वही क्वेश्चन, तो छियानवे रुपये प्रति किलोग्राम पे कितना प्रॉफिट हो रहा है, बीस परसेंट का लाभ हो रहा है, तो इसका मतलब सीपी कितना आ गया हमारे पास, सीपी आ गया छियानवे एक सौ बीस के बराबर है, और मुझे सौ का मान निकालना है, तो यहाँ पर सौ का मान निकाला, बीस से काटा पाँच, छः, छः से काटा सोलह, सोलह पाँच अस्सी, ये लो हमारे पास क्रय मूल्य कितना आया, अस्सी रुपये हमारे पास क्रय मूल्य आ गया। तो पहला हिस्सा सौ रुपये वाला, दूसरा हमारे पास पचास रुपये वाला, ओवरऑल कितने का हो गया अस्सी वाला, तो घटाइए, घटाया तो कितना आया तीस, ये घटाया तो कितना आया बीस, तो इसका मतलब आपने किस अनुपात में मिलाया, हमने मिलाया तीन अनुपात दो में। बस ऑर्डर का जरूर ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन में ऑर्डर अगर गलत किया तो आंसर क्या होगा, इनमें से कोई नहीं। पर ध्यान रखो अगर इसमें मान लो इनमें तीन अनुपात दो है और तीन अनुपात दो पर ऑप्शन में है, पर आंसर हमारा भी यही है, पर अगर ऑप्शन में तीन अनुपात दो नहीं होता तो हम क्या करते, दो अनुपात तीन पे नहीं जाते, हम जाते इनमें से कोई नहीं, पर इसका आंसर निकालते क्वेश्चन नंबर दस में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, एक शराब के पीपे में तीस परसेंट स्प्रिट था, कितना परसेंट स्प्रिट है, तीस परसेंट, उसमें से कुछ शराब निकालकर उसकी जगह दूसरी शराब मिला दी गई, इसमें स्प्रिट बारह परसेंट थी, अब जो है पीपे में केवल अट्ठारह परसेंट स्प्रिट रह गई, तो कितना भाग निकाला गया, सेम वैसा ही क्वेश्चन है। तो देखो पहले भाग में तीस परसेंट, दूसरे भाग में बारह परसेंट, बनाया कितना अट्ठारह परसेंट, तो यहाँ पर अगर आप निकालोगे तो ये हो गया बारह, ये हो गया हमारे पास छः, तो यहाँ पर आप अनुपात निकालेंगे तो बेटा एक अनुपात दो आएगा। सेम वही जो दूसरा हिस्सा निकाल कर आपने जो हिस्सा निकाला उतनी जगह आपने क्या किया, दूसरा हिस्सा डाला है, तो यहाँ पर दो तिहाई हो गया, तो सेम आंसर क्या हो गया इसका, दो तिहाई, यानी ऑप्शन डी इसका करेक्ट जवाब है। बिल्कुल प्यारा सा क्वेश्चन था ये, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। चलिए बारहवां देखते हैं क्या कह रहा है। एक हज़ार पचास एक हज़ार पचास ट्रॉफी डेढ़ सौ बच्चों में इस प्रकार बांटी गई कि प्रत्येक लड़के को आठ ट्रॉफी मिल रही है, यानी बॉयज को मिल रही है बेटा आठ, और प्रत्येक गर्ल्स को कितनी मिल रही है, गर्ल्स को मिल रही है पाँच। डायरेक्ट भी कर सकते हैं इसको, दूसरे कैसे भी बताऊंगा मैं आपको भी। पर देखो एलिगेशन से बात करें तो एक हज़ार पचास अगर सभी में बांटी है डेढ़ सौ बच्चों में, तो एक बच्चे को कितनी मिल रही है, एक सौ डेढ़, एक हज़ार पचास डिवाइड बाई डेढ़ सौ यानी सात। इसका मतलब अगर मैं घटाऊंगा तो यहाँ पर हमारे पास आ गया ये कितना एक, ये आ गया हमारे पास दो, यानी लड़के दो हैं तो लड़कियाँ एक है, तो बोलो लड़कों की संख्या बताओ, तो बेटा दो को दो बटा तीन टोटल कितना है डेढ़ सौ, पचास दूनी सौ, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन बी इसका करेक्ट जवाब है। चलिए तो बारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट जवाब है। हाँ इसको एक और तरीके से मैं बात कर रहा था, वो देखो, देखो यहाँ पर लड़के को कितनी मिल रही है आठ, लड़की को कितनी मिल रही है पाँच, तो इसका मतलब हर किसी को एवरेज पाँच ट्रॉफी तो मिल रही है, मिल रही है। कितनी मिल रही है, पाँच ट्रॉफी मिल रही है। तो देखो डेढ़ सौ बच्चों के इसको अगर पाँच के हिसाब से ट्रॉफी मिल रही है तो डेढ़ सौ गुणा पाँच यानी साढ़े सात सौ ट्रॉफी तो आपने बांट दी। कितनी बांट दी आपने, साढ़े सात सौ ट्रॉफी तो बांट दी। अब टोटल एक हज़ार पचास बांटनी थी, उसमें से आपने साढ़े सात सौ बांटी तो बची कितनी? बची है हमारे पास तीन सौ। अब ये तीन सौ आपको किसको बांटनी है? ये तीन सौ ट्रॉफी हमें बांटनी है केवल लड़कों में, क्योंकि देखो लड़कों, लड़कियों को लड़कों को मिलाकर मैंने पांच ट्रॉफी एवरेज बांट दी है, वहाँ मैं फ्री हो चुका हूँ। अब लड़कों को मुझे तीन ट्रॉफी और देनी है, तो लड़कों को तीन सौ लड़कों को अगर मैं तीन ट्रॉफी और दूंगा तो इसका मतलब मैं कितने लड़कों, कितने लड़कों में बांटूंगा? सौ बॉयज में बांटूंगा। तो मेरा आंसर देखो वही आया सौ जो यहाँ पर आया था। तो इस तरह से भी आप इसको कर सकते हैं, यानी मिनिमम सेटिस्फाइंग वैल्यू को आप लेकर भी काम चला सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह, अरुणोदय ने चालीस हजार में दो मोपेड खरीदकर उसे पचास हजार रुपये में बेच दिया। यानी अगर चालीस हजार से पचास हजार रुपये जाऊंगा तो मुझे दस हजार का लाभ होगा, और दस हजार का लाभ किस पर? चालीस हजार पर, तो यानी मुझे पच्चीस परसेंट का लाभ हो गया। ये कहानी यहाँ के यहाँ क्लियर हो गई। यदि एक मोपेड को दस परसेंट लाभ पर, दूसरे मोपेड को तीस परसेंट लाभ पर बेचा हो, देखो एक मोपेड दस परसेंट लाभ से गया, दूसरा मोपेड तीस परसेंट लाभ से गया, ठीक है, और ओवरऑल कितना लाभ हुआ? पच्चीस परसेंट। तो इसका मतलब मोपेड का अनुपात निकाल लो आप कि अनुपात क्या है, तो एक अनुपात तीन मोपेड के कॉस्ट का अनुपात है। अब मुझे आगे क्या कह रहा है, मुझसे वो कह रहा है तो बताओ दस परसेंट लाभ पर बेची गई मोपेड का क्रय मूल्य, यानी ये दस परसेंट लाभ पर नहीं एक हिस्सा, एक टोटल कितना है बेटा क्रय मूल्य चार, और ऊपर क्वेश्चन में भी कितना है चालीस हजार। तो इसका मतलब ये है कि जिसको दस परसेंट लाभ से बेचा गया उसका क्रय मूल्य हमारे पास कितना आ गया दस हजार रुपये, यानी ऑप्शन ए इसका करेक्ट जवाब है क्वेश्चन नंबर तेरह में। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करते हैं, क्या कह रहा है, दो बर्तन ए और बी में दूध और पानी का अनुपात क्रमशः चार अनुपात तीन। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, पहले में दूसरे में क्या है दो अनुपात तीन। अब क्या कह रहा है, इन दोनों बर्तनों को तरल को किस अनुपात में मिलाया जाए कि नए घोल में आधा दूध व आधा पानी हो जाए। अब देखो अभी तक हम लोगों ने जो क्वेश्चन पढ़े उसमें सिर्फ नंबर नंबर की बात कर रहा था। यहाँ पर अब जो क्वेश्चन मैं कर रहा हूँ उसके साथ उसमें आपको नंबर नहीं है, उसमें आपके सामने क्या है, उसमें हमारे सामने यहाँ पर रेशो है। तो बेटा ये टोटल हमारे पास सात हो गया, ये टोटल हमारे पास पाँच हो गया, और एक जो हमको मिलाना है, जो बनाना है वो एक अनुपात एक में बनाना है, तो इसका टोटल कितना हो गया दो। अब इन तीनों को आप क्या करिए, इन तीनों को जब भी आपको यूज करना है, वैसे आप एली उससे भी कर सकते हैं alligation की फॉर्म में, भाई पहले से दूध निकालो, तो पहले में दूध कितना है चार बटा सात, दूसरे में दूध कितना है दो बटा पाँच, तीसरे में क्या है एक अनुपात एक बटा दो। भाई एक दूध टोटल दो, दो कितने में से पाँच में से, और चार कितने में सात में से। इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है, इससे भी निकाल सकते हैं, पर इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा, तो इसको यही की ईजी कर लो। तो सात पाँच और दस, सात पाँच और दो का लघुत्तम कितना होगा, इसका लघुत्तम सत्तर होगा, तो इसको दस से गुणा कर लो पूरे को, इस पूरे को किससे गुणा करो चौदह से, सत्तर बना रहा हूँ सबको मैं, और इसको पैंतीस से गुणा कर लो। तो देखो अगर मैं दस से गुणा कर रहा हूँ उसको तो चालीस हो जाएगा ये, पहला हिस्से में दूध कितना होगा चालीस, दूसरे में चौदह दूनी अट्ठाईस, तीसरे में पैंतीस।
पाँच, ये हमारे पैंतीस पैंतीस में से गया तो बिल्कुल सात, तो किस अनुपात में मिलाया बेटा अपन ने, सात अनुपात पाँच में मिलाया, यानी ऑप्शन ए इसका क्या है, करेक्ट जवाब है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम इजीली कर सकते थे। देखिए तो अगर आप इससे करेंगे तब भी आंसर ये आएगा चार बटे सात माइनस एक बटा दो, तो लघुत्तम निकाला, लघुत्तम आया चौदह, तो आठ माइनस सात यानी एक बटा चौदह, और यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो दो बटा पाँच, एक बटा दो माइनस एक दो बटा पाँच, तो लघुत्तम कितना आएगा, लघुत्तम आएगा दस, दस किया तो पाँच माइनस चार, तो यहाँ पर आ गया एक बटा दस, तो क्रॉस गुना हो जाएंगे तो चौदह इधर और दस उधर चला जाएगा, तो वही सात अनुपात पाँच इसका आंसर होगा, यानी ऑप्शन ए इसका करेक्ट जवाब है क्वेश्चन नंबर चौदह में। पंद्रहवा देखते हैं क्या कह रहा है। श्यामला ने तीस किलोग्राम चीनी बीस बीस रुपये प्रति किलोग्राम के भाव से और बीस किलोग्राम चीनी पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम के भाव से खरीदी, ठीक है। उन्होंने चीनी की दो किस्में मिला दी और इसको कितने इससे इस दर से बेच दिया, यानी अब की बार पूछा लाभ परसेंट क्या है, यानी alligation भी लगा रहा है और profit and loss भी बात कर रहा है। देखो इसको ऐसे समझ सकते हैं, डायरेक्टली अगर बात करें तो तीस किलोग्राम चीनी अगर बीस रुपए के हिसाब से थी तो तीस गुणा बीस यानी छह सौ रुपये की चीनी हो गई है, प्लस उसके बाद बीस किलोग्राम चीनी पंद्रह रुपये के भाव से खरीदी तो पंद्रह दूना तीस यानी तीन सौ रुपये की चीनी ये हो गई। कुल चीनी कितने की हो गई, नौ सौ रुपये की हो गई मेरे, और नौ सौ रुपये की चीनी कितने किलो हो गई, तीस और बीस पचास, तो यानी पर केजी का प्राइस जो आएगा सीपी आएगा, ये आएगा पचास का भाग लगाया तो यह अट्ठारह रुपये पर केजी का। अब देखो कॉस्ट आया हमारे पास एक किलो का अट्ठारह रुपये, जबकि एक किलो का सेलिंग प्राइस कितना है इक्कीस पॉइंट साठ, तो इक्कीस पॉइंट साठ का मतलब हो गया प्रॉफिट कितना हो गया, प्रॉफिट हो गया तीन पॉइंट साठ, और अगर हम प्रॉफिट परसेंट निकालेंगे तो तीन पॉइंट साठ जो होगा वो अट्ठारह पर होगा गुणा सौ, ठीक है, पॉइंट हटी चुका है तो बीस परसेंट का लाभ हो गया। तो इसको इस तरह से हमने कर लिया। तो ये सीधा सीधा क्वेश्चन था, जरूरत नहीं है आपको हर बार कुछ क्वेश्चन को जिस मतलब आपके दिमाग में ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई मुझे तो इसी से करना है, ऐसा नहीं है। एग्जाम के अंदर फटाफट आंसर आना चाहिए जैसा भी। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है कि देखो दोस्तों ये है कि छह पॉइंट दस रुपये प्रति किलोग्राम का कितना चावल दो पॉइंट पिचासी रुपये प्रति किलोग्राम वाले एक सौ छब्बीस किलोग्राम चावल के साथ मिलाया जाए, यानी इसका मतलब है एक सौ छब्बीस किलोग्राम आपको वजन किसका दे रखा है, इसका वजन दे रखा है। तो मुझसे पूछ रहा है कि मिश्रण को चार पॉइंट अस्सी रुपए में बेचने पर बीस परसेंट का क्या हो, लाभ हो, मुझसे पूछ रहा है। तो यहाँ पर आप पहले सबसे पहला काम देखो यहाँ पर क्या है कि बीस परसेंट का लाभ, यानी ये सेलिंग प्राइस है, तो पहले आपको इसका अपना कॉस्ट प्राइस निकालना पड़ेगा। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ इस चीज़ को। तो यहाँ पर सीपी अगर मैं निकालने जाऊंगा तो चार पॉइंट अस्सी रुपये सीपी होगा किस पर, यहाँ पर सीपी एक सौ बीस परसेंट पर लाभ है ये चार पॉइंट अस्सी। तो यहाँ पर यहाँ पर हम क्या निकालेंगे, पहले कॉस्ट प्राइस निकालेंगे। तो कॉस्ट प्राइस अगर निकालने जाऊंगा तो ये हो गया बेटा पॉइंट आया, दो जीरो कट चुकी है यहाँ पर, ये कट गया चार, तो बिल्कुल चार रुपये इसका क्या हो गया, कॉस्ट हो गया। अब आप alligation लगा सकते हैं, तो सीधा सीधा छह पॉइंट दस इसका मूल्य है पहले वाले का, दूसरे का दो पॉइंट पिचासी, और ओवरऑल अपने पास कितना है बेटा चार है, तो इसको लेस करूंगा तो कितना आएगा दो पॉइंट दस इसका मान होगा, और जब इसमें इसको लेस करेंगे तो एक पॉइंट पंद्रह इसका मान होगा। और यहाँ पर जब दोनों का रेशियो निकालूंगा तो बहुत इजीली इसका आंसर निकल के आएगा। तो पॉइंट समान स्थिति पर है, तो एक सौ पंद्रह अनुपात दो सौ दस, पाँच से काटा इसको तो पाँच से काटा तो तेईस अनुपात पाँच से काटूंगा तो इसको ये हमारा कितना हो जाएगा, पाँच से काटने पर बावन नहीं बयालीस हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और इसका मतलब बयालीस का मान आपको दे रखा है कितना, 126 किलोग्राम आपको दे रखा है। तो बेटा इसको 26 बनाना है तो ये कितना गुना कर दिया हमने, तीन गुना, तो इसका तीन गुना करेंगे तेईस या उनहत्तर, यानी इसका मतलब होगा 69 केजी, यानी पहली वाली का जो वजन है वो क्या है 69। ऑप्शन ए इसका करेक्ट जवाब है क्वेश्चन नंबर 16 में। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 की बात करते हैं। तो देखिए 17 नंबर क्वेश्चन क्या है, वो भी एक अच्छा क्वेश्चन है। क्या लिखा हुआ है, एक व्यापारी छह पॉइंट पचास रुपए प्रति किलोग्राम की दर से 20 किलोग्राम गेहूं और सात रुपए प्रति किलोग्राम की दर से 30 किलोग्राम गेहूं दूसरे किस्म का गेहूं खरीदता है। अब दोनों को मिला दिया, एक गेहूं ऊपर वाला दूसरा गेहूं दूसरा अलग लिखा हुआ है आपको, और मिला दिया, उसने मिश्रण को साठ रुपए के लाभ पर बेच दिया, तो उसे प्रति किलोग्राम किस दर पर बेचा गया आपसे पूछ रहा है। तो इसका मतलब सेलिंग प्राइस आपसे पूछ रहा है। तो यहाँ पर भी आपको कैलकुलेशन करनी है। देखो ये साढ़े छह रुपए वाला जो है वो बीस किलो लिया हमने, तो कुल कितने का हो गया, तो साढ़े छह गुना बीस, एक तो हमारे पास ये हो गया। दूसरा वाला हमने सात रुपए किलोग्राम की दर से तीस किलोग्राम खरीदा, ठीक है, तो उसको खरीदा तो सात रुपए के हिसाब से तीस किलोग्राम हमने ये खरीदा, तो ये टोटल हमारे पास कितने का हो गया, चलो करके देखते हैं इसको हम। तो ये हो गया एक सौ तीस रुपये तो का तो ये हो गया हमारे पास, और दो सौ दस का हमारे पास ये हो गया, तो कुल मिलाकर तीन सौ चालीस रुपये का गेहूं हमारे पास हो गया। और वो कितना किलो हुआ, वो हुआ बीस और तीस पचास किलो। अब एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये मेरा कॉस्ट प्राइस हो गया हमारे पास, क्लियर है। अब यहाँ पर ध्यान रखना कि मुझे प्रॉफिट कितने का हो रहा है, साठ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, तो मतलब मैंने बेचा कितने में होगा, तो तीन सौ चालीस प्लस, तो तीन सौ चालीस प्लस अगर मैं साठ करूंगा तो बेटा मैंने कितने में बेचा होगा, चार सौ रुपये में बेचा होगा। तो यहाँ पर चार सौ रुपये में मैंने पचास किलो गेहूं बेचा है ना, पचास किलोग्राम है, बिल्कुल पचास किलोग्राम मैंने क्या किया, गेहूं बेच दिया। तो एक किलोग्राम का पूछ रहा है, तो चार सौ बटा पचास, इसका आंसर क्या होगा बेटा, आठ रुपए के हिसाब से, आठ रुपए किलो के हिसाब से मैंने इसको क्या किया होगा, सेल आउट किया होगा, यानी ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। तो जरूरी नहीं है हर बार आप हमेशा alligation ही लगाएं, मतलब कहने का मतलब है आप फंडामेंटल अगर सीख गए, मैं आपको पहले भी कभी कई एग्जाम्पल मैंने आपको बताया जहां पर जरूरत नहीं है आपको पूरा डिटेल में जाने की, आप उसको जरूरत नहीं है हमेशा हर चीज को सोचने की, आप कोशिश करिए आंसर आपका अपने आप निकल के आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह की बात करते हैं। क्या है, कृष्णा ने डेढ़ सौ किलोग्राम कॉफी एक सौ पचहत्तर रुपए प्रति किलोग्राम की दर से और 100 किलोग्राम कॉफी एक सौ पच्चीस रुपए प्रति किलोग्राम की दर से खरीदी। अब फिर से इसने खरीदा, अब वह इस मिश्रण को प्रति किलोग्राम किस मूल्य पर बेचे कि उसे 20% का लाभ हो। अब यहां पर alligation यानी मिश्रण की बात कर रहा है, तो देखो क्या करेंगे, सेम वैसे ही। अब डेढ़ सौ किलोग्राम कितने में खरीदा उसने, अब इसको आप वैसे अगर आपके दिमाग में सर alligation से करते तो कैसे करते, तो बेटा alligation से ऐसे करते कि मान लो पहले का मूल्य कितना है एक सौ पचहत्तर, तो दूसरे का मूल्य कितना है एक सौ पच्चीस। अब यहाँ पर हमको क्या दे रखा है, इन दोनों का, इन दोनों का वजन दे रखा है, एक तो 150 किलो और एक का वजन 100 किलो, तो इनका रेशियो निकालूंगा तो इसका मतलब है कि मेरे को रेशियो दे रखा है तीन अनुपात दो, ओके। पर मुझे टोटल कॉस्ट, एवरेज कॉस्ट निकालना पड़ेगा, वो जरूरी है क्योंकि मेरे पास सेलिंग प्राइस तो लिखा हुआ है, प्रॉफिट लिखा मतलब प्रॉफिट लिखा हुआ है, सेलिंग प्राइस निकालना है। तो पहले कॉस्ट निकालता हूँ। अब देखो जब भी मुझे बीच की वैल्यू निकालनी हो इस तरह से मिसिंग हो और निकालनी हो, एक तरीका मैं फिर बता रहा हूँ, अगर आप एक सौ पचहत्तर को आपने जैसे इसको छोटा कर लिया, एक सौ पचहत्तर के, रुपए के हिसाब से आपने डेढ़ सौ किलो खरीदा तो कॉस्ट निकाल लो, उसी के हिसाब से आपने 125 को आप एक सौ के हिसाब से निकाल लो, दोनों को जोड़ लो। ये बहुत लंबा हो जाएगा, इसको आसान करने के लिए 175 को अपन ने तीन से गुणा किया, ऐसे भी कर सकते हैं, और 125 को दो से गुणा किया, टोटल पाँच किलो का मूल्य आ गया, एक किलो का मूल्य निकाले पाँच का भाग लगा दो, ठीक है, मैं दोनों करके बता रहा हूँ। अब एक सौ पचहत्तर अगर तीन ये हमने इसको लिया तो एक सौ पचहत्तर गुणा तीन करूँगा तो ये होगा हमारे पास पाँच सौ पच्चीस रुपए का, तो हमारे पास ये हो गया, ठीक है, पाँच सौ पच्चीस प्लस ये हमारा कितने का होगा, एक सौ पच्चीस गुणा दो यानी दो सौ पचास हमारा ये हो गया, और टोटल में पाँच का भाग लगा दूँगा तो पाँच का भाग लगाया तो पाँच का भाग लगाने पर क्या हुआ, एक सौ पाँच रुपये तो इसका आ गया पाँच का भाग लगाने पर, और पचास रुपये इसका आ गया, तो यहाँ पर एक सौ पचपन रुपये हमारे पास क्या आ गया, कॉस्ट आ गया, यानी ये जो मान आया बीच में एक सौ पचपन होना चाहिए। आप निकाल के देखो, बताता हूँ कैसे। अब देखो इन दोनों के बीच का अंतर कितना है, इन दोनों के बीच का अंतर है पचास। आपको इस अंतर को पचास को तीन अनुपात दो में बांटना है, बस ये ध्यान रखिए। इस अंतर को इसको अनुपात अनुपात में बांटना है, तीन अनुपात दो का मतलब हो गया पांच, और पचास को पांच में बांटा तो ये बेटा हो गया हमारे पास तीस और ये हो गया हमारे पास बीस। अब बताओ यहाँ पर बीस कब आएगा, जब यहाँ पर क्या होगा एक सौ पचपन होगा। क्यों? क्योंकि एक सौ पचहत्तर में से बीस निकालूँगा तो एक सौ पचपन बचेगा, और एक सौ पचपन को अगर एक सौ पच्चीस में से घटाऊँगा तो कितना आएगा, तीस आएगा। तो इसका देखो एक सौ पचपन ही आया। तो आप alligation की सहायता से भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं और आप वैसे भी कर सकते हैं, दोनों चीजें सेम है। अगर आप इसको मान लो डेढ़ सौ के हिसाब से कर रहे होते तब भी आंसर यही आता, बस कैलकुलेशन क्या हो जाती, लंबी हो जाती। तो उस कैलकुलेशन को आसान मैंने बनाया है। अब देखो मुझसे क्या पूछ रहा है, सेलिंग प्राइस पूछ रहा है बीस परसेंट लाभ पर, तो ये बेटा हमारे पास कॉस्ट आ गया। तो कॉस्ट अगर हमारे पास एक सौ पचपन रुपए है और इसको बीस परसेंट लाभ से सेल करूंगा तो एक सौ पचपन को बीस परसेंट लाभ बढ़ाकर यानी छह बटा पाँच की फॉर्म में बेचना है। चलो पाँच से काटा, पाँच तिया पंद्रह, पाँच एकम पाँच, और इसको काटा तो अट्ठारह, एक सौ छियासी रुपए के हिसाब से हमें इसको बेचना है। तो इसका आंसर क्या होगा बेटा, एक सौ छियासी रुपए प्रति किलोग्राम, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम कर सकते थे। बहुत ही प्यारा, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये चैप्टर बहुत आसान लग रहा होगा, समझ में आ रहा होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है कि एक व्यक्ति दो प्रकार की चाय जिनका, जिनमें से एक एक सौ बीस रुपए मूल्य वाली और दूसरी दो सौ रुपए प्रति किलोग्राम मूल्य वाली है। अब देखो एक को एक सौ बीस, दूसरे का मूल्य दो सौ, और आपको कह रहा है कि इनको पांच अनुपात तीन के अनुपात में मिला देता है। तो लो पांच अनुपात तीन। अब आप चाहें दो तरीके से कर सकते हैं। पहला एक सौ बीस को पांच से गुणा करो छह सौ रुपए इसका हो गया, दो सौ को तीन से गुणा करो छह सौ इसका हो गया, छह सौ सौ बारह सौ, और आठ किलो का प्राइस हो गया क्योंकि पांच और तीन आठ किलो हो गया। ये तो कॉन्सेप्ट हो गया। इसको डायरेक्ट करते हैं। इन दोनों का डिफरेंस कितना है बेटा, अस्सी। अस्सी को पांच और तीन में बांटो तो पचास और तीस हमारा क्या हो गया, यहाँ पर वैल्यू आ गया। अब पचास और तीस कब आएगा बेटा, जब यहाँ पर क्या होगा एक सौ पचास होगा। तो इसका मतलब हो गया भाई अब मुझे तीस चाहिए ना, तो दो सौ में से क्या घटाऊं, पचास आ जाए, तो दो सौ में से पचास घटा दो, डेढ़ सौ आ जाएगा। अब डेढ़ सौ में से एक सौ बीस घटाया तो क्या आ गया, तीस आ गया। अब क्या कह रहा है, वह मिश्रित चाय को एक सौ पैंसठ रुपए प्रति किलोग्राम के भाव से बेचता है, यानी ये कॉस्ट आ गया हमारे पास एक सौ पचास रुपए, और हमने इसको बेचा कितने में है, हमने इसको बेचा है बेटा एक सौ पैंसठ में। तो यहाँ पर आप देख लीजिए मुझे पंद्रह का लाभ हुआ, किस पर, डेढ़ सौ पर, तो कितना प्रॉफिट हुआ, दस परसेंट, क्योंकि पंद्रह डेढ़ सौ का दस परसेंट होता है, इसलिए दस परसेंट का लाभ हो गया। ऑप्शन सी इसका करेक्ट जवाब है उन्नीसवें क्वेश्चन का। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस की बात करते हैं। क्या कह रहा है, मुकेश ने घोड़ा और एक गाड़ी बीस हजार रुपए में खरीदा। उसने क्या किया, एक घोड़ा लिया और एक गाड़ी ली और उसने क्या किया, दोनों को बीस हजार रुपए में खरीदा। बाद में उसने घोड़े को बीस परसेंट लाभ से और गाड़ी को दस परसेंट हानि से बेच दिया। इस प्रकार उसे पूरे सौदे में दो परसेंट का लाभ हुआ। अब देखो इसको आप, इसको profit and loss की बात कर रहा हूं, alligation का कॉन्सेप्ट लगाऊंगा, profit and loss का क्वेश्चन कैसे सॉल्व करूंगा देखना अभी। तो पहले को बीस परसेंट लाभ यानी एक सौ बीस में, एक सौ बीस कैसे आया वो समझना। मैंने माना कि क्रय मूल्य मेरा सौ रुपए है, मैंने कहा ना तीनों वैल्यू सेम फॉर्मेट में होनी चाहिए, तो ये मैंने सेलिंग प्राइस लिया पहले का। पहला कौन है यहाँ पर, घोड़े को। तो घोड़े को उसने बीस परसेंट लाभ से बेचा, तो कोई चीज अगर सौ रुपए की थी तो मैं इसको कितने में बेचूंगा, एक सौ बीस के हिसाब से बेचूंगा। और दूसरे को दस परसेंट हानि यानी इसको कितने में बेचूंगा, नब्बे में। और तीसरा ओवरऑल अगर बोलता नो प्रॉफिट नो लॉस तो मैं सौ का सौ लिखता, बट यहाँ लिखा हुआ दो परसेंट का लाभ बेटा, तो इसका मतलब यहाँ क्या हो गया, एक सौ दो हो गया। तो घटाऊंगा इसको, तो एक सौ बीस में से घटाया तो ये बच गया अट्ठारह, और इसमें इसको घटाया तो बच गया बेटा बारह। कितना बच गया, बारह। और इनका रेशो निकालूंगा तो बेटा क्या आएगा, दो अनुपात तीन इसका रेशो आएगा। अब क्या कह रहा है, तो बोल रहा है क्रय मूल्य ज्ञात करो। अब ये देखो किसका अनुपात है, मैंने आपको पहले भी कहा था, मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये अनुपात हमेशा किसका निकलेगा, क्रय मूल्य का निकलेगा। तो बेटा दो अनुपात तीन यानी टोटल अगर पांच रुपए होता तो दो किसका है, बीस परसेंट लाभ वाले का है। बीस परसेंट लाभ पे किसको बेचा, घोड़े को, तो घोड़े का ही पूछ रहा है। तो दो बटा टोटल कितना है, पांच गुणा हमारे पास कुल क्रय मूल्य कितना है बेटा, आ, कुल क्रय मूल्य बीस हजार रुपए। चलिए सॉल्व करते हैं। तो बीस पाँच से काटा पाँच चौक बीस, यानी इसका मतलब हो गया आठ हजार रुपये इसका आंसर होगा। तो यही हमारा क्या है, बिल्कुल करेक्ट जवाब है। तो आठ हजार रुपये इसका आंसर हो गया। और दूसरे का पूछता तो बारह हजार रुपये इसका आंसर निकल के आता। तो ये भी बड़ा आसान सा क्वेश्चन और आसानी से हमने कर लिया। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मैथ्स अच्छे से समझ में आ रहा होगा और मैथ्स बिल्कुल मैथ्स मतलब बहुत ईजी हो गया है। तो आप इन वीडियोस को कभी भी बाद में उठा के देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि इतना टिपिकल होता है कि मैथ्स। तो कभी भी आप ऐसा ये नहीं कि आने वाले एग्जाम, कभी भी कोई भी एग्जाम के लिए आप पढ़ो तो डेफिनेटली आपको क्वेश्चन इसी तरह के एग्जाम में मिलते हैं। और आप देखिएगा इस बार जो हमारे पेपर होते हैं उन सब में भी हमारे इस तरह के क्वेश्चन ही हमारे पूछे जा सकते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर इक्कीस क्या है, चलिए इक्कीस क्या है, एक आदमी दो कुर्सी नौ सौ रुपए की लागत में खरीदता है, यानी दो कुर्सियां उसने किसने कितने में खरीदी, नौ सौ रुपए में खरीदी है। एक कुर्सी, एक को उसकी लागत का चार बटा पांच पर, दूसरी को उसकी लागत के पांच बटा चार पर बेच दिया। उसे कुल मिलाकर लेन देन में नब्बे रुपए का लाभ होता है। ठीक है, तो कम दाम वाली कुर्सी का ला की, की कीमत ज्ञात करो। तो ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हो गया क्योंकि इसमें कई सारी चीजें उटपटांग लिखी हुई है। पर आप समझो इसको, ये अगर चार बटा पांच में मैंने इसको बेचा है, इसका मतलब ये है कि ये लॉस पे गई है, इसका मतलब है ये बीस परसेंट लॉस पे गई है, ध्यान रखिएगा। कैसे पता चला, अरे अगर पांच रुपए पे एक रुपए का लॉस हुआ तो बीस परसेंट लॉस पर गई है, ठीक है, यानी ये लॉस पर है, और ये चार बटा पांच का मतलब ये पच्चीस परसेंट प्रॉफिट है।
ओके, बात समझ में आई ये वाली बात क्लियर है? तो इस तरह से आपको देखा है। जब देखो यहाँ पर क्या बोला, पहली को उसकी लागत मूल्य पर आपको लिखा हुआ है, पहली को उसकी लागत मूल्य पर वहां बीस परसेंट लॉस है, ठीक है। चार बटा पांच का मतलब अस्सी परसेंट होता है, अस्सी परसेंट का मतलब बीस परसेंट लॉस पर, और दूसरे को पच्चीस परसेंट प्रॉफिट पर, क्योंकि चार बटा चार बटा चार सौ होता और ये पांच बटा चार यानी एक सौ पच्चीस परसेंट है, इसलिए पच्चीस का प्रॉफिट। जबकि ओवरऑल देखो नौ सौ रुपये लागत मूल्य है दोनों का और नब्बे का प्रॉफिट कमाया, तो टोटल प्रॉफिट कितना हो गया बेटा, दस परसेंट का प्रॉफिट हो गया। अब देखो उसको कैसे करोगे, बहुत आसान है। पहले को बीस परसेंट लॉस यानी अस्सी, दूसरे को पच्चीस परसेंट प्रॉफिट यानी एक सौ पच्चीस। ओके, ओवरऑल दस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है एक सौ दस। ये दस परसेंट कैसे आया, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर। ओवरऑल प्रॉफिट जो हुआ वो नब्बे का हुआ, किस पर, नौ सौ पर प्रॉफिट हुआ है, प्रॉफिट लिखा है ना, बिल्कुल प्रॉफिट है, तो कितना परसेंट प्रॉफिट हो गया बेटा, दस परसेंट का हमारे प्रॉफिट हो गया। तो यहाँ पर देख लो एक सौ दस लिख दिया, घटाया इसको तो ये आ गया तीस हमारे पास, इसको घटाया तो हमारे पास आया पंद्रह, तो यहाँ पर रेशो क्या आया, एक अनुपात दो। ओके, क्या पूछ रहा है, कम दाम वाली जिसका एक कम है, एक है वो कम होगा, तो एक बटा तीन, और हमारे पास टोटल कितना दे रखा है, टोटल देखा है नौ सौ, तो इसका मतलब जिसका मूल्य कम है वो है तीन सौ रुपए। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट जवाब है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में ऑप्शन डी, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन हमने कर लिया। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करते हैं। सोने और चांदी की दो मिश्र धातुओं में सोने और चांदी का अनुपात, एक तो में तो सात अनुपात बाईस और दूसरे में इक्कीस अनुपात सैंतीस आपको दे रखा है। इन दोनों मिश्र धातु को किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि नई मिश्र धातु में सोने चांदी का अनुपात पच्चीस अनुपात बासठ हो जाए। ठीक है, ये भी हमने पहले भी किया ऐसा क्वेश्चन, बहुत आसान है, बस कैलकुलेशन ध्यान रखनी है। तो सात अनुपात बाईस किसका मतलब हो गया, टोटल कितना है उनतीस। ठीक है, मैंने इसका दो तरीके बताए थे आपको, एक, एक तो अनुपात की फॉर्म में भिन्न के फॉर्म में लिखकर करना, ठीक है, दूसरा अनुपात को सीधा बराबर करके, तो इक्कीस अनुपात सैंतीस का मतलब हो गया टोटल कितना हो गया, ये हो गया अट्ठावन। और तीसरा है हमारे पास पच्चीस अनुपात बासठ यानी हो गया सत्यासी। अब तीनों को समान करना है, तो तीनों को समान करना है तो देखो क्या करेंगे। अब सबसे पहले तीनों का लघुत्तम लूंगा तो टाइम खराब होगा मेरा। देखो तीनों में उनतीस लिखा हुआ है, उनतीस लिखा तो उनतीस गुना एक, उनतीस गुना दो, उनतीस गुना तीन, तो सबको छह, इसको छह से गुणा कर दो, इसको तीन से गुणा कर दो और इसको दो से गुणा कर दो, सब बराबर हो गए। उनतीस गुणा छह आ गया, ये उनतीस गुणा दो गुणा तीन आ गया, ये उनतीस गुणा तीन गुणा दो आ गया, सब बराबर हो गए। तो यहाँ पर अपन ने गुणा किया है छह से, यहाँ पर अपन ने गुणा किया है तीन से और यहाँ पे अपन ने गुणा किया है दो से, तो हमने गुणा किया। अब देखो पहले में देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ऑर्डर पर ध्यान रखना है। यहाँ पर ऑर्डर, यहाँ पर सब में सोना और चांदी है, तो सोने में पहले में सोना कितना है बयालीस, भाई छह सत्ते बयालीस, दूसरे में सोना कितना है इक्कीस तिया तिरसठ, और तीसरे में सोना कितना है पच्चीस दूनी पचास। ठीक है, सब में सोना सोना उठा लो, चाहो तो चांदी उठाओगे तब भी आंसर वही आएगा। तो आठ के ये और ये बचा तेरह, तो तेरह अनुपात आठ हमारे पास क्या हो गया, यहाँ पर हमारे पास क्रय मूल्य का अनुपात आया है। अब इस क्रय मूल्य का अनुपात नहीं, सॉरी अनुपात क्रय मूल्य का नहीं मिलाया गया, उसका अनुपात आया। ठीक है, तो किस अनुपात में मिलाया बेटा अपन ने, तेरह अनुपात आठ में मिलाया, तो तेरह अनुपात आठ ऑप्शन ए इसका करेक्ट जवाब है। ठीक है, यही पूछा था। हाँ, अगर आपके मन में सर चांदी से करते तो, तो बाईस इंटू छह करो एक सौ बत्तीस, सैंतीस गुणा तीन एक सौ ग्यारह, बासठ गुणा दो एक सौ चौबीस, घटाया तो तेरह, घटाया तो आठ, देखो वही आ रहा है, तो सेम आंसर वही आएगा और चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इन क्वेश्चनों को पढ़ लो, काफी है आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर तेईस, बीस रुपए प्रति किलोग्राम और पंद्रह रुपए प्रति किलोग्राम वाली चीनी को किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिश्रण को सोलह रुपए प्रति किलोग्राम से बेचने पर न तो लाभ और न ही हानि हो। यानी अगर सोलह रुपए में बेचूंगा तो न लाभ न हानि कब होता है, जब वो क्रय मूल्य के समान हो। तो ये क्रय मूल्य ही एक तरह से, तो पहली का बीस, दूसरी का पंद्रह, ओवरऑल सोलह, यही हमारा कॉस्ट भी है। तो ये घटाया तो चार, ये घटाया तो एक, तो एक अनुपात चार, यानी ऑप्शन डी इसका करेक्ट जवाब था। क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है तेईस का। चलिए चौबीसवें की बात करते हैं। क्या कह रहा है, बारह लीटर, बारह लीटर वाले, बारह लीटर वाले नमक के मिश्रण में सात परसेंट, सात परसेंट नमक है, यानी आपको साल्ट दे रखा है कितना, सेवन परसेंट, कितने में, बारह लीटर में। यदि उसे गर्म किया गया, डेफिनेटली गर्म करूंगा तो पानी उड़ेगा। अब क्या कह रहा है, तो चार लीटर पानी वाष्प बन जाता है। कितना लीटर पानी, चार लीटर पानी वाष्प बन जाता है, पानी खत्म हो गया चार लीटर, यानी बारह में से सात चार गए तो आठ लीटर रह गया। अब बचे हुए मिश्रण में नमक की मात्रा कितना परसेंट हो गई, बिल्कुल Percentage चेंज होगा। देखो Percentage कैसे चेंज हुआ। पहले अगर हम बात करें साल्ट कितना है, बारह में सात परसेंट है, तो सात परसेंट निकालूंगा तो कितना लीटर आया, जीरो पॉइंट एट फोर लीटर इसमें साल्ट आ गया। ये बताओ समझ में आ गया। अब मुझे पता है कि बाद में जो साल्ट है वो साल्ट तो वही रहेगा। अब न्यू साल्ट, ठीक है, तो जीरो पॉइंट एट फोर कितने में, आठ लीटर में, गुणा सौ, अगर मैंने पॉइंट हटाया नीचे तो पॉइंट हटाते जीरो कट गई, तो चौरासी बटा आठ, आठ एकम आठ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जल्दबाजी कभी भी नहीं करनी है। अब आपको लग रहा होगा कि मैं सीधा चार में भाग लगाऊंगा, नहीं, पहले पॉइंट लगाऊंगा, ठीक है, फिर जीरो, फिर यहाँ पर पांच, तो ये आ गया हमारे पास। अब इसको अगर मैं गुणा भी करूंगा आठ से, चाहो तो हमेशा चेक कर लो, पॉइंट लगाना, मैंने उल्टा कर दिया, पॉइंट पहले लगा दिया, ठीक है, तो क्या हो गया दस पॉइंट पाँच। तो इसको गुणा भी करके देख लिया करो, जिससे आपको कैलकुलेशन में दिक्कत ना आए। तो कितना है दस पॉइंट पाँच, तो इसका answer option A question number चौबीस में करेक्ट सा जवाब है इसका। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर चौबीस पच्चीस की बात करते हैं। क्या है पच्चीसवां क्वेश्चन, देखो एक बर्तन में साठ किलोग्राम दूध है, इनमें से छह किलोग्राम दूध बाहर निकाला जाता है। साठ किलोग्राम दूध है बर्तन में, ठीक है, उसमें छह किलोग्राम दूध बाहर निकाला जाता है। यह प्रक्रिया दो बार और की जाती है, टोटल तीन बार हो गई। दो बार और का मतलब है एक बार पहले से थी, दो बार और कर दी, टोटल तीन बार। बर्तन में शेष बचे हुए दूध की मात्रा ज्ञात करो। ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखो इस क्वेश्चन को काफी बार आपने देखा होगा, तो कैसे करते होंगे आपने अगर इसका कॉन्सेप्ट नहीं सीखा तो मैं बता रहा हूं, इसका कॉन्सेप्ट बहुत आसान है, आप सभी कर सकते हैं। देखो साठ किलोग्राम दूध है, उसमें छह किलोग्राम निकाला, तो साठ में से छह निकाला, कितना परसेंट निकल गया? परसेंट की अगर बात करूं दस परसेंट ही तो हुआ भाई, छह बटा साठ गुणा सौ, दस परसेंट निकला, कितना बचा नब्बे परसेंट। तो पहला तरीका साठ का नब्बे परसेंट बचेगा पहली स्टेप में।
अगली बार भी सेम वही छह निकालना है क्योंकि दो बार और प्रक्रिया दोहरानी है, तो इसका मतलब है कि इसको दो बार नब्बे से गुणा करना है। ओके, टोटल तीन बार करना है आपको, क्योंकि दो बार और बोला है तो बस ये सॉल्व करना है आपको। ठीक है, करते हैं सॉल्व। एक दो एक दो कट गया, ये दो जीरो कट गई यहाँ पर, तो छः गुणा नौ का क्यूब सात सौ उनतीस बटा सौ, तो इसको गुणा कर लीजिए, बस आंसर आ जाएगा। तो छः नाम चौवन का चार, कैरी पाँच, बारह और पाँच सत्रह का सात, हासिल एक बयालीस एक तियालीस, तो तियालीस पॉइंट चौहत्तर लीटर, आ, लीटर नहीं किलोग्राम है हमारा, ठीक है। तो किलोग्राम हमारे पास क्या रह गया, जो है दूध बच गया, तो forty three point seven four इसका आंसर हो गया। कभी कभी आपको Percentage निकालने में समय लग रहा है तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं आसान तरीके से। क्या कर सकते हैं, देखो शुरुआत में साठ था, गुणा जितना बच रहा है उतना लिखो, चौवन बटा साठ भिन्न में बच गया भाई, साठ में से छह चला गया तो फ्रैक्शन कितना बचेगा, चौवन बटा साठ, और इसको भी आप तीन बार लिख लीजिए। सेम वही जो यहाँ लिखा हुआ है ना वही लिखा हुआ आएगा, अभी बताता हूँ कैसे। देखो अगर साठ बटा चौवन बटा साठ को हटो तो नौ बटा दस, नौ बटा दस, नौ बटा दस, ये देखो एक जीरो कट गई। अब देखो नौ का क्यूब सात सौ उनतीस गुणा छः, तो वही सात सौ उनतीस गुणा छः बटा सौ, तो देखो क्या आंसर वही आ रहा है, बिल्कुल तियालीस पॉइंट चौहत्तर, ऑप्शन सी इसका करेक्ट जवाब है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस। एक दुकानदार पंद्रह किलोग्राम चावल उनतीस रुपए प्रति किलोग्राम की दर से और पच्चीस किलोग्राम चावल बीस रुपए प्रति किलोग्राम की दर से खरीदता है। ये दो अलग तरह के चावल है। वह दोनों प्रकार के चावल को सत्ताईस रुपए प्रति किलोग्राम की दर से बेचता है, तो उसका लाभ परसेंट ज्ञात करो। ये आपको बोल रहा है लाभ रुपए में पूछा, परसेंट भी नहीं पूछा, तो ये आपको विक्रय मूल्य दे रखा है, ठीक है। अब ये एक किलो का विक्रय मूल्य, पहले तो कॉस्ट निकाल लो आप अपना पूरा। भाई जब दोनों को मैंने मिलाया तो दोनों को मिलाकर मेरे कितने का पड़ा है वो देख लेते हैं हम लोग, और कितना किलो है यहाँ पे ध्यान रखो, पंद्रह किलो ये और ये पच्चीस किलो, टोटल चालीस किलो है। तो इसको दो तरीके से कर सकते हैं। पहले तो आसान तरीका सबसे बढ़िया है कि अगर मैं इसको सिंपल वे में कर, कन्वर्ट भी करूं तो बेटा ये तीन किलो और ये पाँच किलो, कैलकुलेशन कम करने का पर्पज देख रहा हूं मैं तो, और कुछ पर्पज नहीं है। आप पंद्रह और पच्चीस से भी कर सकते हैं। तो उनतीस इंटू तीन तो सत्तासी रुपये का तो ये हो गया हमारे पास, ठीक है, प्लस और पाँच किलो ये बीस के हिसाब से तो सौ रुपये का हमारा ये हो गया, तो टोटल हमारा कितना हो, एक सत्तासी रुपये का हो गया, एक सौ सत्तासी रुपये का हमारे पास ये हो गया, ठीक है। और इसके बाद अगर हम बात करें एक सौ सत्तासी, ये कितने किलो हुए, पाँच और तीन आठ किलो, तो एक सौ सत्तासी के अंदर मैंने एक सौ सत्तासी में दोस्तों मैंने क्या किया, आठ का भाग लगा दिया, ये मेरा कॉस्ट आ गया। और सेलिंग क्या है मेरा सत्ताईस रुपये, तो लाभ पूछ रहा है, लाभ पूछ रहा है। अब चाहो तो ये एक किलो का निकाल लो, नहीं तो एक काम करो, हम इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं, पर यहाँ पर Percentage नहीं पूछा, ध्यान रखना मैंने इसको काटा भी है पाँच से, उसको लास्ट में पाँच से गुणा भी करना है आपको। ये आ गया हमारे पास कॉस्ट। सेलिंग की बात करें तो मैंने क्या किया, सत्ताईस किलो को आठ, सत्ताईस रुपए के भाव से आठ किलो बेच दिया। अब आठ से आठ, आठ सौ तो छप्पन, कैरी पाँच, सोलह और पाँच इक्कीस, दो सोलह में बेच दिया। तो मुझे प्रॉफिट कितने का हुआ? मुझे प्रॉफिट हुआ, घटाऊंगा तो ये हो गया उनतीस रुपये का प्रॉफिट हो गया मुझे, ठीक है। ये उनतीस रुपये का प्रॉफिट किस पर, मैंने काटा किससे ऊपर, पाँच से काटा है, तो उनतीस गुणा पाँच यानी एक सौ पैंतालीस रुपये का प्रॉफिट हो गया। तो इसको छोटा करके मैंने किया तो फाइनली इसको लास्ट में क्या करूंगा, पांच गुना करूंगा। पांच गुना क्यों किया, क्योंकि पांच से जो मैंने रेशियो काटा उसको पांच से लास्ट में एक बार गुणा करके आसान कर सकते थे, ठीक है। तो ऐसे काफी सारी चीजें जो हमको इजी बना सकते हैं। अगर आपके मन में सर एलिगेशन से करते तो कैसे करते बेटा, पहले को उनतीस रुपए का भाव से खरीदा और दूसरे को अपन ने खरीदा बीस रुपए के भाव से, ओके। अब देखो उनका रेशियो क्या है, तीन अनुपात पांच, दोनों को मिलाने का तीन अनुपात पांच। ये लो कैलकुलेशन थोड़ी सी थोड़ी सी टिपिकल रहेगी, समझना इस बात को। इन दोनों का अंतर कितना है बेटा, अंतर है नौ। तो यहाँ पर नौ किसके बराबर है, नौ बराबर है मेरे आठ, नौ बराबर है मेरे आठ की, क्योंकि अनुपात आठ में बांटना है आपको। तो नौ अगर आठ के बराबर है तो मुझे तीन का मान चाहिए, ये तीन है तो ये हो जाएगा सत्ताईस बटा आठ, तो ये हो गया सत्ताईस बटा आठ, और इसका मान हो जाएगा पांच के लिए पैंतालीस बटा आठ। अब मुझे मुझे कुछ घटाना है और ये लेकर आना है, तो मैं इसमें से इसको घटा देता हूं, तो उनतीस माइनस पैंतालीस बटा आठ, ठीक है, क्लियर है क्या? तो मेरे पास ये जो ओवरऑल कॉस्ट है ना वो आ जाएगा निकल के। अब इसको घटाएंगे तो उनतीस गुणा आठ करूंगा तो नौ अठे बहत्तर, कैरी सात, सोलह और सात तेईस, माइनस पैंतालीस बटा आठ, तो ये मेरे पास फाइनली ओवरऑल कॉस्ट आ गया। कितना घटाया तो बत्तीस, तो ये चला गया, तेरह और घटाया तो एक सौ सत्तासी बटा आठ। देखो घूम फिर के कैलकुलेशन वही आ गई, तो एक सौ सत्तासी बटा आठ एक किलो का कॉस्ट मेरे पास निकल कर आ गया। इधर से भी यही आएगा, और ये एक किलो का है, इसको चालीस से गुणा कर लेंगे, सेम इसको भी चालीस से गुणा कर लेंगे, या फिर दोनों को लेस करके पहले एक किलो का एक किलो का प्रॉफिट निकालेंगे, उसको चालीस से गुणा कर देंगे, तो देखो आंसर वही आएगा, पर इसमें कैलकुलेशन हमारी कम हो गई है, तो मैंने यहाँ पर आपको कैलकुलेशन कम करके बता दिया। तो इस तरह से आप क्वेश्चन का आंसर निकालेंगे, घूम फिर के आपका आंसर लास्ट में वही आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या है, किस अनुपात में पानी को दूध में मिलाया जाए कि मिश्रण को क्रय मूल्य पर बेचने पर भी बीस परसेंट का लाभ हो। ये लो, ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसको डायरेक्टली याद रखने वाला क्वेश्चन एक तरह से। ये क्या है ये कि किस अनुपात में पानी को दूध में मिलाया जाए, यानी पानी पहले बोला है फिर दूध में मिलाना है, मिलाया जाए कि क्रय मूल्य पर बेचने पर बीस परसेंट का लाभ हो। एक छोटी सी बात मैं आपको बता दूं, जब भी आप किसी चीज को कॉस्ट पर बेचते हैं तो प्रॉफिट आप केवल कब कमाएंगे, जब मात्रा में चीटिंग करेंगे आप। मेरी बात समझना, एक दूध वाला मान लीजिए आप दूध में पानी मिला रहा है और वो बोल रहा है कि मैं लाया भी इतने में था, कसम खा रहा है वो कि मैं लाया इतने में था इतने में बेचूंगा, इसका मतलब वो है कि वो प्रॉफिट अगर कमा रहा है तो वो पानी मिलाकर कमाएगा हमेशा। तो यहाँ पर प्रॉफिट कितना हो रहा है, क्रय मूल्य पर बेच रहा है, पहली बात ये। दूसरा लाभ कितना कमा रहा है, बीस परसेंट, तो इसका मतलब है कि सौ किलो अगर उसका मिल्क होगा कितना? 100 लीटर या 100 किलो दूध होगा तो उसमें पानी वाटर कितना होगा? वाटर 20 परसेंट वाटर होगा, क्योंकि अगर मैंने 100 में 20 किलो पानी मिला दिया तो 120 किलो हो गया, यानी 20 किलो ज़्यादा बेचूँगा और वही मेरा क्या होगा? प्रॉफिट होगा। तो इसका सीधा आंसर क्या हो गया? एक अनुपात पाँच इसका करेक्ट सा आंसर हो गया। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट जवाब है। तो जितना भी आपसे बोला जाए उतना अनुपात आप निकाल लीजिए, सबसे आसान तरीका है इसको करने का। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की बात करते हैं। क्या है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस? कि दो द्रव एक्स और वाई तीन अनुपात दो के अनुपात में मिश्रित किए जाते हैं। चलो दो अनुपात द्रव दे दिया आपको एक्स और वाई तीन अनुपात दो के अनुपात में मिश्रित किए जाते हैं। मिश्रण को दस परसेंट लाभ पर बेचा, दस परसेंट लाभ पर ग्यारह रुपए लीटर के भाव से बेचा जाता है। चलो ये भी दे दिया आपको इसके अंदर। चलो ये ग्यारह रुपए के हिसाब से अगर दस परसेंट लाभ कमा रहे हो तो क्रय मूल्य दस रुपए आएगा। क्लियर है भाई? दस परसेंट के हिसाब से निकालोगे तो दस रुपए आएगा। यदि द्रव एक्स की लागत वाई की लागत से दो रुपए दो रुपए लीटर अधिक है तो एक्स की लागत प्रति लीटर कितनी है, आपसे ये पूछ रहा है। चलो बस इसको क्वेश्चन को बहुत आसानी से कर सकते हैं। पहले आप ये देखो कि मुझे क्वेश्चन में क्या क्या टर्म्स दे रखी है, उन टर्म्स को पकड़ लो एक बार आप। मुझे दोनों का कुल क्रय मूल्य निकालना है मिश्रण को, तो उसका मिश्रण का क्रय मूल्य आ गया दस रुपए। इससे ये चीज तो क्लियर हो गई हमारी, क्लियर है। आगे कह रहा है कि ये बोल रहा है एक्स की लागत, ये देखो बोल रहा है एक्स की लागत वाई की लागत की तुलना में दो रुपए लीटर अधिक है, तो वाई की लागत मैंने मान ली पी, तो एक्स की लागत क्या होगी? एक्स की लागत होगी पी प्लस दो। अब बताओ एक्स कितना मिला है? तीन किलो, तो एक्स का टोटल प्राइस हो गया तीन गुणा पी प्लस दो, और वाई की वाई कितना किलो? दो किलो, तो उसकी लागत हो गई टू पी। अब टोटल लागत ये मिलाकर हमने पांच का भाग लगाया, क्योंकि पांच किलो हो गया ना, तीन किलो पहले वाला, दो किलो बाद पांच वाला बाद वाला, तो टोटल पांच किलो हो गया। और ये पांच किलो किसके बराबर आना चाहिए? ये हमारे पास आना चाहिए दस रुपए के बराबर। तो यहां से हम x का निकालेंगे तो पहले y का निकल जाएगा p का मान, और x का निकालने के लिए दो जोड़ देंगे उसमें, तो तीन पी प्लस दो पी पांच पी, ठीक है, और पचास में से छह गया तो चौवालीस, तो p का मान हमारे पास आ गया चौवालीस बटा पांच, यानी आठ पॉइंट आठ रुपए, ठीक है। और ये p का मान है तो y, x का मान क्या आएगा? x का मान आएगा p यानी आठ पॉइंट आठ प्लस दो यानी दस पॉइंट आठ, यानी दस पॉइंट अस्सी रुपए इसका आंसर होगा। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट जवाब है। तो ये बड़ा ही बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हमारा निकल के आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन मैं एक बार फिर रिपीट कर देता हूं, अगर आपको ऐसा लगता है तो देख लीजिए एक बार आप। पहले को तीन किलो लिया तो दूसरे को दो किलो लिया, ये चीज क्लियर है। दूसरी बात, मिश्रण को दस परसेंट लाभ से ग्यारह रुपए में बेचा, यानी दस ग्यारह रुपए दस एक सौ दस परसेंट के बराबर है। तो यहाँ पर अगर हम अपना क्या निकालें, कॉस्ट निकालेंगे तो कॉस्ट आएगा बेटा दस रुपए का, ये भी क्लियर है। अब बोल रहा है एक्स की लागत वाई की तुलना में कितना दो रुपए ज्यादा है, तो यदि एक्स वाई की लागत अगर पी रुपए है तो एक्स की लागत क्या होगी, पी प्लस दो एक्स्ट्रा होगी। और अगर मैं तीन गुना मैं मैंने भाई एक्स को तीन गुना लिया तो एक्स का टोटल मूल्य निकाल लिया, वाई का टोटल मूल्य निकाल लिया, टोटल पांच किलो का प्राइस है तो एक किलो का पाँच किलो का प्राइस है तो एक किलो का प्राइस हमारे कितने पड़ रहा है, दस रुपए का पड़ रहा है। तो हमने यहाँ पर सॉल्व किया तो एक्स का मान, पहले पी का मान है आठ पॉइंट आठ और एक्स का मान हमारे पास आएगा पी प्लस दो, सॉल्व कर लिया हमने। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर उनतीस, तीन कंटेनर जिनका आयतन दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में। ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आप सीजीएल मेंस में देख सकते हैं, ठीक है। अब इसको आसान कैसे करेंगे उसको देखना, अगर ये समझ आ गया आपको तो मान के चलना आपके ये वाला जो चैप्टर है मिश्रण alligation वाला बहुत आसान हो गया आपके लिए। अब देखो तीन कंटेनर है जिसका अनुपात है दो अनुपात तीन अनुपात चार, स्प्रिट और पानी से भरे हुए हैं, सब स्प्रिट और पानी से भरे हुए हैं। और क्या कह रहा है, पहले कंटेनर में स्प्रिट और पानी का अनुपात है चार अनुपात एक, चार अनुपात एक का मतलब टोटल पांच। दूसरे कंटेनर में अनुपात है ग्यारह अनुपात चार, टोटल हो गया पंद्रह। तीसरे कंटेनर में अनुपात है सात अनुपात तीन, तो हमारे पास हो गया दस। मुझे क्या बोल रहा है, तीनों को एक बड़े कंटेनर में मिला दिया गया, यानी तीनों को मिलाकर एक बड़े कंटेनर में डाल दिया गया है, ठीक है। तो परिणामी मिश्रण में स्प्रिट और पानी का अनुपात क्या होगा ये आपसे पूछ रहा है। तो निकालते हैं हम लोग। देखो सबसे पहली बात है, मुझे इन तीनों का अनुपात क्या चाहिए, दो तीन चार, क्योंकि ये दो किलो होगा तो ये तीन किलो, ये चार किलो, क्या इनकी मात्रा समान है? नहीं है। तो पहला काम हम इनकी मात्रा समान कर लीजिए, सबसे आसान तरीका। पहले मात्रा समान करूंगा तो देखो मैं क्या करने जा रहा हूं, वैसे तो और भी तरीके हैं। देखो अगर मैं इसको दो से गुणा कर दूं तो ये क्या हो जाएगा दस, ये पंद्रह, और इसको मैं तीन से गुणा कर दूं, ठीक है, नहीं मुझे कितना करना है, चार करना है ना, तो पाँच से घटा दो बार, पाँच से घटा तीन बार, इसको दो से गुणा कर दो। देखो ये दस हो गया, ये पंद्रह हो गया और ये बीस हो गया। तो दस पंद्रह बीस का अनुपात क्या होता है, दस पंद्रह बीस का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार है। तो देखो दो अनुपात तीन अनुपात चार में बदल गए हैं। अब देखो इसको दो से गुणा किया तो नया अनुपात क्या आ गया इसका, इसका नया अनुपात हो गया चार दूनी आठ, दो एकम दो, टोटल हो गया दस लीटर। इसकी अगर बात करें तो इसको अपन ने छेड़ा नहीं है, ये ग्यारह अनुपात चार का ग्यारह अनुपात चार नहीं था, टोटल पंद्रह आ गया। और यहाँ पर दो से गुणा किया तो सात दूनी चौदह अनुपात छः, टोटल आ गया बीस। और देखो इन तीनों का रेशो जो है वो क्या है, दो अनुपात तीन अनुपात चार, इसलिए मैंने इसको नहीं छेड़ा। मेरे को जितना कैलकुलेशन कम करना उतना मैंने कम किया। इनको मिलाकर मिलाया तो बताओ पहले में दस में से ये कितना है, स्प्लिट कितना है आठ, दूसरे में ग्यारह और तीसरे में चौदह। जोड़ो इन सबको, चौदह ग्यारह पच्चीस और आठ तैंतीस, ये स्प्लिट आ गया। और पानी की बात करें छः चार दस और दो बारह, इसको काट लीजिए अगर कट रहा है तो ग्यारह अनुपात, बिल्कुल ग्यारह अनुपात चार हमारे ऑप्शन में है, तो ये हमारा आंसर होगा। अनुपात हमेशा कटा हुआ फॉर्म मिलेगा आपको, ये ध्यान रखिएगा, अनुपात में हमेशा वैल्यूज कटी हुई होगी अगर कट सकती है तो, ठीक है। तीसवा, एक बर्तन में बीस लीटर अम्ल है, बर्तन से चार लीटर अम्ल बाहर निकाला जाता है और उतनी ही मात्रा में पानी मिला दिया जाता है। फिर से चार लीटर मिश्रण निकाला जाता है और उतना ही पानी मिलाया जाता है। ये क्वेश्चन वही है जो अभी दूध वाला क्वेश्चन किया था ना, सेम वैसा ही है। तो प्रारंभ में बचे हुए अम्ल में के साथ अनुपात ज्ञात करें। तो बचा हुआ अम्ल में अम्ल के साथ पूछ रहा है, बचे हुए अम्ल अम्ल में अम्ल से प्रारंभ के अम्ल के साथ अनुपात ज्ञात करना है, यानी फाइनली क्या रह गया आपको ये पूछ रहा है।
पहले देखते हो बचा कितना है वो देखते हैं। तो बेटा बीस शुरुआत में था, आपने हर बार चार लीटर निकाला है अम्ल, चार का मतलब हो गया चार बटा बीस अगर आप करोगे तो अपने यहाँ पे पांचवा हिस्सा निकला है ना, तो बीस परसेंट निकाल लिया आपने, यानी इसका मतलब अस्सी परसेंट आपने छोड़ दिया। और ये कितनी बार छोड़ा, दो बार, ठीक है। तो इसके मात्रा निकाल लो, अनुपात आपसे पूछ रहा है वो निकाल लेंगे। तो ये हो गया आ, दो जीरो कट गई है, ये पूरा पूरा कट नहीं रहा है, तो अपन एक काम करते हैं, इसको जितना काट सकते हैं चलो काट लेते हैं इसको। चौसठ बटा पाँच ये अम्ल हमारा बचा है। ये कब का बचा है, ये बचा है अब। अब क्या बोल रहा है, बर्तन में बचे हुए अम्ल, यानी चौसठ बटा पाँच बचा हुआ है, और प्रारंभ में कितना था बेटा, प्रारंभ में हमारे पास था बीस, तो अनुपात निकाल लो, बीस से चार से काटा सोलह बार, चार से काटा इसको पांच बार, तो सोलह अनुपात पच्चीस, ठीक है। इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते थे आप, कैसे, हमें पता है अस्सी परसेंट बच रहा है, अस्सी परसेंट को दो बार लिख लीजिए सीधा सीधा, तो ये ऊपर चार और चार यानी चार चौक सोलह और नीचे पच्चीस, इसका सीधा आंसर होगा। तो ये इसका करेक्ट आंसर है सोलह अनुपात पच्चीस, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट जवाब है तीसरे क्वेश्चन में। क्लियर। चलिए अगला देखते हैं, इकतीसवां क्वेश्चन क्या है। एक दूधिया यह दावा करता है, दूधिया यानी दूध बेचने वाला दावा करता है कि वह दूध को क्रय मूल्य पर ही बेचता है, लेकिन उस दूध में पानी को मिलाकर बेचता है, इस प्रकार उसे 25% का लाभ होता है। ठीक है, अब एक छोटी सी बात, 25% का लाभ हो रहा है तो सीधा सा कॉन्सेप्ट है कि मिल्क कितना होगा, मिल्क होगा अगर 100 लीटर तो वाटर कितना होगा, वाटर होगा 25 लीटर, क्योंकि क्रय मूल्य पर बेचने का दावा कर रहा है। पर अब देखो आगे क्या लिखा हुआ पढ़ते हैं इसको। वह दूध और पानी को किस अनुपात में मिलाता है, ये मिला लिया अपन ने, तो पहले तो ये पूछ रहा है, और यह भी ज्ञात करें, देखो दूध और पानी का अनुपात हमारे पास पूछ रहा है, तो बेटा यहाँ पर वो चार अनुपात एक, इसका ऑप्शन देखो कौन सा है, एक ही ऑप्शन डी वाला है, पर आगे भी पढ़ते हैं क्या है। वो बोल रहा है यदि एक लीटर दूध है बेचे, एक लीटर दूध बेचे तो उसमें कितना पानी मिलाएगा, तो एक लीटर दूध है, इसका मतलब है पूरा मिश्रण एक किलो एक, ली, एक लीटर है, तो इसका मतलब टोटल पांच है, और पांच का मान यहाँ पर दोस्तों कितना है, एक लीटर, यानी इसका मतलब है पांच बराबर, क्योंकि जो वो बेचेगा उसमें दूध भी तो मिला, पानी भी तो मिला हुआ है, तो पांच बराबर एक हजार एम एल, एक लीटर बराबर एक हजार एम एल होता है, तो यहाँ पर पानी का एक का मान निकालना है, तो बेटा क्या आएगा दो सौ मिलीलीटर, ऑप्शन डी इसका करेक्ट जवाब है। ठीक है, हाँ अगर ये बोलता कि वह ये पूछता कि एक लीटर दूध में कितना पानी मिलाएगा, तब इसका आंसर क्या होता, यहां पर अगर एक होता तो वहां ढाई सौ एम एल होता, क्या होता, ढाई सौ एम एल होता। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बत्तीस, किसी बर्तन में रखे हुए दूध और पानी के मिश्रण का अनुपात पांच अनुपात एक है, यदि मिश्रण में दस लीटर पानी और डाल दिया जाए, इस बात को पकड़ लो, इसको दो तरीके से करेंगे। वैसे हम, हमने केवल पानी डाला है दस लीटर, तो अनुपात पांच अनुपात तीन हो जाता है, तो नए मिश्रण में पानी की मात्रा क्या है ये मुझसे पूछ रहा है। तो देखो किसी बर्तन में रखे हुए दूध और पानी के मिश्रण का अनुपात क्या है, पांच अनुपात एक।
कितनी मात्रा है मुझे नहीं पता, ठीक है। तो मैंने शुरू में इनको दूध और पानी का अनुपात दे रखा है, मिल्क और वाटर का पाँच अनुपात एक। वो बोल रहा है दस लीटर पानी डाला, अनुपात पाँच अनुपात तीन हो गया। इसका मतलब है कि दूध की मात्रा समान रहनी चाहिए और पानी की मात्रा बढ़नी चाहिए। आप जरा समझना इसको कि दूध पहले कितना था पाँच, अभी भी दूध कितना है पाँच, पहले पानी था एक, अब पानी कितना है तीन। तो जब एक से तीन पर आए तो बढ़ कितना गया, बढ़ गया बेटा हमारे पास दो। दूध हमारे पास समान है बिल्कुल, तो पाँच और एक छः। अब मुझसे क्या बोल रहा है कि मैंने इसमें दस लीटर पानी डाल दिया, मैंने क्या पानी डाल दिया, दस लीटर पानी डाल दिया, तो दो का मान दस है यहाँ पर। तो बेटा दो का मान अगर दस है तो मुझसे क्या पूछ रहा है, नए मिश्रण में पानी की मात्रा क्या है। तो नए मिश्रण में पानी तीन है, तीन का मान निकालो, दस बटा दो इंटू तीन यानी पंद्रह इसका आंसर आएगा। तो बिल्कुल सीधा सीधा आंसर क्या है इसका, पंद्रह लीटर नए मिश्रण में आंसर होगा। तो पंद्रह लीटर ऑप्शन बी इसका करेक्ट जवाब है। तो ऐसे भी कर सकते हो और आप चाहे तो बेसिक फंडामेंटल से कर सकते हैं। मैंने माना शुरुआत में दूध और पानी है पाँच एक्स और पानी है एक एक्स, ओके, यानी एक्स। अब मैंने क्या किया, मैंने सिर्फ मिलाया बेटा पानी, तो पानी बढ़ के हो गया दस एक्स प्लस दस। जब और नया अनुपात क्या है इसका, पाँच अनुपात तीन। सॉल्व करते हैं, पाँच से पाँच कट गया, ब्रज गुणा करो तो तीन एक्स बराबर एक्स प्लस दस, तो दो एक्स बराबर दस, तो एक्स का मान आ गया पाँच। एक्स का मान पाँच आ गया तो वापस पाँच रखोगे तो देखो पानी पहले कितना था पाँच, पाँच और दस, पाँच और दस पंद्रह, बिल्कुल पंद्रह लीटर आएगा। तो नया नया पूछ रहा है आपसे, तो पंद्रह इसका करेक्ट आंसर है बत्तीसवें क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस की ओर चलते हैं। क्या है, एक पीपे में तीन अनुपात एक के अनुपात में शराब और पानी का मिश्रण है। मिश्रण का कितना भाग निकालकर उसके बदले में उतनी ही मात्रा में पानी मिलाया जाए ताकि शराब और पानी का अनुपात क्या हो जाए, एक अनुपात एक हो जाए। ऐसा क्वेश्चन मैंने पहले भी किया था, बस देख लेते हैं इसको। तो देखो जो आपने जो आपने यहाँ पर देखो शराब और पानी का अनुपात तीन अनुपात एक था, अभी कुछ भाग निकालना भी है आपको, ध्यान रखना, कुछ भाग निकालना भी है। तो इसको कई सारे तरीके से कर सकता हूं मैं आपके सामने। पहला जो बचा हुआ अनुपात तो उसमें वही रहेगा, अनुपात कितना रहेगा बेटा, तीन अनुपात एक ही रहेगा अभी भी, लेकिन आपने उसमें क्या किया, उतना ही मात्रा में पानी मिलाया। तो पानी मिलाया तो इसका मतलब है कि शराब की और जो अनुपात नया है वो एक अनुपात एक है। तो हाँ, अब सुनो मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर आपने इसमें पानी मिलाया है बेटा तो इसका मतलब शराब की मात्रा तो समान ही रहेगी, ठीक है। तो शराब की मात्रा तो तीन ही रहनी चाहिए थी ना, इसको तीन से गुणा कर लो तो ये भी तीन अनुपात तीन हो गया। तो इसका मतलब आपने कितना माल पानी मिलाया इसके अंदर, हमने कितना मान बढ़ा दिया, दो का मान बढ़ा दिया। दो का मान किसमें बढ़ाया, तीन और एक चार तो पहले से था, चार में दो डाला तो छह हो गया। इसका मतलब दो हिस्सा निकाला गया था, कितने में से, छह में से। भाई टोटल चार तो अभी है और दो डाला तो उतना ही तो पहले निकाला, लिखा ना मिश्रण कितना भाग निकाल कर, तो दो बटा छह निकाला यानी एक बटा तीन भाग निकाला है, उतना ही आपने भरा है। तो आंसर इसका क्या होगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट जवाब है। एक तरीका ये, सेकंड तरीका ये, ऐसे भी समझ सकते हो आपने क्या, अब बताओ पहले वाले में पानी कितना है, पच्चीस परसेंट, कितना है पानी? पच्चीस परसेंट, क्योंकि एक टोटल चार में एक बटा चार इंटू सौ करेंगे तो पच्चीस परसेंट आएगा। जो आपने पानी मिलाया वो सौ परसेंट होगा, नया वाला पानी सौ परसेंट होगा। और वो क्या कह रहा है बताओ, नए वाले में अनुपात क्या, एक अनुपात एक, तो पानी कितना हो पचास परसेंट, तो अनुपात निकाल लेते हैं इसका, तो अनुपात निकाला पच्चीस ये आया, पचास ये आया, तो इसका मतलब हो गया ये दो और ये अनुपात एक, इसका मतलब दो भाग पहले से था, एक भाग आपने मिलाया, तो एक भाग मिलाया तो एक ही भाग आपने निकाला होगा, कितने में से, तीन में से, यानी एक बटा तीन इसका ऑप्शन बी करेक्ट जवाब है। ठीक है, उम्मीद है समझ आ गया होगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस, एक दूध व्यापारी छह पॉइंट चालीस रुपए प्रति लीटर की दर से दूध खरीदता है, उसने दूध खरीदा है, इस क्वेश्चन को समझना अच्छा क्वेश्चन है। वह उसमें पानी मिलाता है, तत्पश्चात मिश्रण को आठ रुपए प्रति लीटर की दर से बेचता है और इस पर साढ़े सैंतीस परसेंट का लाभ कमाता है। ये पॉइंट को और पकड़ लो, चलो पहले कॉस्ट निकाल लेते हैं इसका यहीं से। कुछ चीजें जो आप डायरेक्टली कर लिया करो, आठ यहाँ पर साढ़े सैंतीस के बराबर है, तो साढ़े सैंतीस का मतलब एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच गुणा सौ, ये हमारे प्रॉफिट के बेच दिया इसने। अब यहाँ पर बोल रहा है खरीदे जाने वाले इस मिश्रण में पानी और दूध का अनुपात क्या है, तो इसका मतलब आपसे अनुपात पूछ रहा है, और अनुपात कैसे निकालेंगे जरा समझ में अभी सब क्लियर हो जाएगा आपको। तो आ, काटें इसको, साढ़े बारह से काटें, तो साढ़े बारह से काटेंगे तो ये कटेगा आठ बार और ये कटेगा ग्यारह बार, तो चौंसठ बटा ग्यारह रुपये हमारा कॉस्ट हो गया मिश्रण का। और जब भी पानी की बात कर रहा है, पानी की वैल्यू यानी मिनरल वाटर का मूल्य नहीं दे रखा तो आपको हमेशा फ्री का मान के चलना है, पानी तो ऊपर से बरसता है ना, इसलिए। तो पहले में दूध की, दूध का रेशो क्या है, दूध का रेशो एक मिनट रुको, पूछ किसका रहा है, पानी में दूध का अनुपात। तो पहले पहले अपन मान लेते हैं शुरू में पानी फ्री का, दूध कितने का, छह पॉइंट चालीस का, और मिश्रण का मूल्य कितना है, चौसठ बटा ग्यारह। ठीक है, चलो सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो निकाला तो चौसठ बटा ग्यारह तो ये रहेगा ही रहेगा, इसको निकाला तो जब इसको लघुत्तम लूंगा तो ये इससे गुणा हो जाएगा। ठीक है, सो आसान तरीके से ऐसे भी कर सकते हैं। अब देखो इसमें इसको घटाया था, उसमें इसको घटाऊंगा तो छह सौ चालीस चौसठ बटा दस, चौसठ बटा दस है और वो चौसठ बटा ग्यारह है, चौसठ तो कॉमन आ ही गया, ग्यारह माइनस दस तो एक बटा एक बटा एक सौ दस। ठीक है, तो ये आ गया चौसठ बटा एक सौ दस, क्लियर है। अब ये एक सौ दस ऊपर चौसठ चौसठ कट गया तो ये ग्यारह अनुपात एक सौ दस, एक अनुपात दस इसका आंसर आ गया। तो इसका आंसर क्या है, एक अनुपात दस, यानी ऑप्शन बी इसका करेक्ट जवाब है इसमें चौंतीसवें क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस की बात करते हैं। देखो क्वेश्चन मस्त मस्त है ना, मजा आ रहा होगा।
अगर आप ये सारे वीडियोस मैं बता रहा हूँ, अगर आप ये सारे वीडियोस पूरे पढ़ लेना तो आपकी मैथ्स बिल्कुल, आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप रीट की कर रहे हो, चाहे एसएससी की कर रहे हो, किसी भी की तैयारी कर रहे हो, तो आप इन सभी एग्जाम को बहुत ईजिली फाइट कर सकते हो। अभी तो मैंने केवल अभी तो मैंने केवल क्वेश्चन करवाए हैं आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपका एग्जाम सामने है, एक महीने बाद आपके एग्जाम से काफ़ी सारे, ठीक है, और सीईटी के एग्जाम तो पंद्रह दस पंद्रह दिनों के अंदर अंदर ही एग्जाम है, तो आप ये सब इनकी तैयारी अच्छे से कर चुके होंगे। अभी केवल रिविजन चल रहा है आप लोगों का। हाँ, आप ये वीडियोस पूरे जरूर देखते होंगे, और नहीं देखते रहे तो कुछ ना कुछ जो कभी-कभी क्या होता है, जो चीज़ हम छोड़ देते हैं वहाँ कॉन्सेप्ट मिल जाता है। मैं काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट इसमें आपको एक्स्ट्रा बता रहा हूँ जो आपको आने भी चाहिए। जैसे क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या है कि एक व्यक्ति ने एक डेढ़ सौ पेन एक सौ दो रुपये प्रति पेन की दर से खरीद कर उसने पचास पेन दस परसेंट लाभ पर बेच दिए, तदनुसार शेष पेन उसे कितने परसेंट लाभ पर बेचने चाहिए ताकि कुल पंद्रह परसेंट का लाभ प्राप्त हो सके। ये भी एलिगेशन से आप कर सकते हो। काफी लोग इसको तोड़ के करेंगे पर एलिगेशन से करते हैं। देखो पहला हिस्सा दस परसेंट लाभ पर गया, दूसरे हिस्से का पता नहीं है, पर ओवरऑल पंद्रह परसेंट लाभ कमाना है आपको, ध्यान रखो। अब बोल रहा है डेढ़ सौ जो पेन है, देखो मूल्य वूल्य को चूल्हे में जाने दो, डेढ़ सौ पेन में से पहले पेन पचास, तो बेटा पचास का मतलब ये पचास है, ये पेन कितने होंगे, सौ पेन होंगे, ठीक है, ये होगा। अनुपात क्या होगा इसका, अनुपात होगा एक अनुपात दो। अब जरा बताओ, ये हो गया अंतर पांच, पांच है तो ये ढाई होगा एक अनुपात दो के चक्कर में, तो ये होगा साढ़े सत्रह, ठीक है। तो आंसर क्या हुआ, ऑप्शन बी इसका करेक्ट जवाब है। तो ऑप्शन बी यानी पैंतीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन बी इसका सही जवाब है, ठीक है। उसके बाद छत्तीसवां क्वेश्चन क्या है, एक व्यक्ति ने टीवी और फोन कुल मिलाकर छियासठ हजार में खरीदा, टीवी को बीस परसेंट लाभ पर जबकि फोन को चौबीस परसेंट की हानि पर बेचा, पूरे लेन देन में चार परसेंट का घाटा हुआ, तो बताए फोन कितने में खरीदा। ऐसा हमने पहले भी किया हुआ है। तो देखो टीवी पहले टीवी बीस परसेंट लाभ यानी एक सौ बीस, उसके बाद चौबीस परसेंट हानि यानी अपने पास सेवेंटी सिक्स, उसके बाद चार परसेंट की हानि छियानवे, घटाया तो ये घट गया बीस, ये घटाया तो बचा चौबीस, अनुपात निकाला तो पाँच अनुपात छः। चलो तो ये टीवी का है, फोन कितने में खरीदा, फोन दूसरा वाला लॉस वाला, तो इसका मतलब छः बटा ग्यारह गुणा छियासठ हजार छत्तीस हजार, छत्तीसवें में ऑप्शन बी इसका करेक्ट जवाब है, आसानी से कर लिया हमने। चलिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या है, एक नगर की जनसंख्या पंद्रह हजार है, यदि उसमें पुरुषों की संख्या आठ परसेंट व स्त्रियों की संख्या दस परसेंट की वृद्धि हो जाए तो जनसंख्या बदलकर सोलह हजार तीन सौ हो जाएगी, मुझसे बोल रहा है और क्या कह रहा है, तदनुसार उस नगर की स्त्रियों की संख्या ज्ञात करें, आपसे पूछ रहा है। तो देखो यहाँ पर एक नगर की जनसंख्या कितनी है, पंद्रह हजार आपको दे रखी है, ओके, उसमें पुरुषों की संख्या कितनी आठ परसेंट और महिलाओं की संख्या दस परसेंट की वृद्धि हो रही है, ओके। ओवरऑल जनसंख्या हो गई सोलह हजार तीन सौ यानी तेरह सौ की वृद्धि हो गई है। टोटल चेंज निकालो, तेरह सौ का चेंज किस पर, पंद्रह हजार पर, ठीक है, गुणा सौ कर लीजिए आप। चलो ये कट गया, ये भी कट गया, पूरा पूरा तो नहीं कटेगा शायद क्योंकि तीन से कटेगा नहीं, तो कोई बात नहीं, हम बाद में कैलकुलेशन कर लेंगे। पाँच से काटा छब्बीस और पाँच से काटा तीन, चलो पहला हिस्सा आठ परसेंट, दूसरा दस परसेंट और ओवरऑल छब्बीस बटा तीन परसेंट का वृद्धि हो रही है। डायरेक्ट भी बताऊंगा, एक और तरीका भी है, जो आठ तीन चौबीस यानी दो बटा तीन ये बचेगा, इसको घटाऊंगा तो तीस माइनस छब्बीस यानी चार बटा तीन, तो आंसर आया दो अनुपात एक, और दो अनुपात एक का मतलब क्या, स्त्रियों की संख्या पूछ रहा है तो एक स्त्रियां दस परसेंट बढ़ेगा, एक बटा तीन, टोटल होगा पाँच हजार, ऑप्शन डी। ओके, इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं आप, देखो कैसे तरीके दूसरे कैसे। यहाँ पर बेटा क्या लिखा हुआ है, आठ परसेंट पुरुष बढ़ रहे हैं, दस परसेंट महिला बढ़ रही है, इसका मतलब लगभग आठ, मतलब लगभग क्या एवरेज आठ परसेंट तो सब बढ़ रहे हैं, तो आठ परसेंट आप निकाल लीजिए पंद्रह हजार का, तो पंद्रह हजार का आठ परसेंट निकाल कर टोटल पॉपुलेशन में वृद्धि कितनी हो रही है वो देखो, तो बारह सौ की वृद्धि हो गई बेटा, जबकि कितनी वृद्धि बता रहा है ये तेरह सौ की। अब बची कितनी वृद्धि, बची सौ सौ की वृद्धि। अब ये सौ की वृद्धि किस पर हुई, केवल महिलाओं पर। अब महिलाओं पर आठ की है, दस करनी थी, दो बची है, तो महिलाओं का दो परसेंट किसके बराबर है, दो परसेंट अगर सौ के बराबर है तो महिलाओं का सौ परसेंट आप निकालोगे तो बिल्कुल पाँच हजार आंसर आएगा। तो सौ बटा दो गुणा सौ यानी पाँच हजार इसका करेक्ट जवाब है, यानी ऑप्शन डी इसका आंसर है। चलिए अड़तीसवां क्वेश्चन देखते हैं। थर्टी एट क्या है, ताजे फल में, ये बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार आपने देखा होगा। ठीक है, क्या है, ताजे फल में पानी का मात्रा अड़सठ परसेंट है तथा सूखे फल में बीस परसेंट पानी है, आपको बोल रहा है। ठीक है, आगे कह रहा है सौ किलोग्राम ताजा फलों से कितने किलोग्राम सूखे फल प्राप्त किए जा सकते हैं। इसको समझना एक बार, जैसे हमने कोई तरबूज लिया ताजा ताजा, उस तरबूज को कुछ दिन छोड़ के चले जाओ आप, तो तरबूज जो इतना बड़ा था ना वो इतना सा दिखाई देगा वो कुछ दिनों बाद। क्या होगा, उसमें केवल पानी की कमी आएगी, यानी वो उसका पानी जो है वो सूख जाएगा, पानी उड़ जाएगा एक तरह से, लेकिन उसमें जो पल्प है यानी जो गुदा वाला पोर्शन है वो हमेशा क्या रहेगा, समान रहेगा। तो यहाँ पर जो ताजे फल में और सूखे फल की बात करूं, दोनों में अंतर क्या है, दोनों में अंतर केवल इतना सा है कि एक में ताजा फल और एक में सूखा फल जो है वो यहाँ पर क्या रहेंगे, यहाँ पर समान रहेंगे। तो इस चीज को समझना एक बार आप कि क्या है ये। तो अड़सठ परसेंट पानी है, तो देखो पल्प और वाटर दो चीज हमारे पास है। अगर मैं मानूं कि ताजे फल में पल्प अगर मान लो अड़सठ परसेंट पानी है तो इसका मतलब पल्प कितना होगा, बत्तीस परसेंट। जोड़ लो दोनों को, सौ परसेंट है ना। अब इसको काट लो तो चार से काटा आठ अनुपात सत्रह, ये तो हो गया हमारा कौन सा फल, ताजा फल, फ्रेश। और अगर मैंने फल को सुखा दिया, बीस परसेंट पानी रह गया बेटा, तो ये ट्वेंटी परसेंट हमारे पास है, तो ये कितना होगा, एटी परसेंट हमारे पास होगा। और एटी का मतलब हुआ चार अनुपात एक, इसका ये हमारे पास क्या आ जाएगा, रेशो आ जाएगा। ये सूखा फल। अब मैंने आपको बोला कि जब फल ताजा और सूखे की बात कर रहे हैं तो दोनों में पल्प समान होगा, तो पानी कम होना चाहिए। पल्प कितना होगा बेटा, यहाँ पर चार है, यहाँ पर आठ, बराबर है क्या, नहीं है, तो इसको ऊपर दो से गुणा कर दो बस, और कुछ नहीं करना आपको। ऐसे क्वेश्चन में बस यही काम करना है, ये आठ और ये दो हो गया, तो आठ आठ समान है, पानी की मात्रा कम हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि अगर ताजा फल हमारे पास पच्चीस किलो था आठ और सत्रह पच्चीस था, तो सूखा फल कितना रह गया, केवल दस रह गया, पंद्रह की कमी आ गई है किसमें, पानी में। तो पच्चीस किसके बराबर है, पच्चीस का मान है सौ किलोग्राम लिखा हुआ है यहाँ पर, तो पच्चीस अगर सौ किलोग्राम है तो सौ बटा पच्चीस, और मुझसे पूछ रहा है ताजे फल और सूखे फल का, यानी दस का मान, इसका मान दे रखा है, इसका मान पूछा गया है, ये कट गया चार बार, तो बिल्कुल चालीस किलोग्राम सूखा फल होगा। तो बिल्कुल ऑप्शन बी इसका करेक्ट जवाब है। तो देखो कितना प्यारा क्वेश्चन था। चलिए क्वेश्चन नंबर उनतालीस क्या कह रहा है कि एक दूध बेचने वाला आठ रुपए प्रति लीटर के भाव से दूध खरीदता है, ये कॉस्ट दे दिया आपको। आगे कह रहा है वह इसमें किस अनुपात से पानी मिलाए कि मिश्रण को आठ रुपए प्रति लीटर की दर से बेचने पर बीस परसेंट का लाभ हो। इसका मतलब ये है कि मिश्रण को आठ रुपए से बेचा तो कॉस्ट निकाल लो आप, तो आठ यहाँ एक सौ बीस परसेंट के बराबर है गुणा सौ। क्लियर है, बाकी सब आपको आता ही है, इतना कुछ आप सीख ही गए। तो ये हो गया बीस बटा तीन, काट दिया, चालीस बटा छह था। अब देखो दूध कितना है, दूध है अपना इस अनुपात में पानी मिला है, तो इसका मतलब दूध ज्यादा पानी कम है, तो दूध का मूल्य है आठ रुपए, पानी का मूल्य फ्री का। जब तक मैंने कहा मिनरल वाटर का वैल्यू नहीं देगा तब तक आप जीरो मान के चलेंगे। बीस बटा तीन, चलो लघुत्तम लो, आठ दिया चौबीस, चौबीस में से बीस गया तो चार, चार बटा तीन, और ये हो गया तो बीस बटा तीन का बीस बटा तीन ही रहेगा, तीन से तीन कट गया तो चार से कटा चार पाँच, तो पांच अनुपात एक इसका आंसर है ऑप्शन सी। अगर पानी का अनुपात दूध से पूछता तो आंसर क्या होता, एक अनुपात पांच होता। और एक अंतिम प्रश्न हमारा इस चैप्टर का चालीसवां क्वेश्चन है, क्या है, बोल रहा है कि एक धोखेबाज ग्वाला क्रय मूल्य पर दूध बेचने का दावा करता है, लेकिन वह दूध में पानी मिलाकर बेचता है, इस कारण उसे बीस परसेंट का क्या हो रहा है बेटा, लाभ हो रहा है, लाभ प्राप्त होता है। दूध में मिलाए गए पानी की प्रतिशतता क्या है आपसे पूछ रहा है। चलिए तो आपको देखो यहाँ पर क्या कह रहा है, वो साफ कह रहा है कि उसे बीस परसेंट का लाभ हो रहा है, ये मैं पहले सिखा चुका हूं आपको, और क्रय मूल्य पर बेचने का दावा कर रहा है, तो ध्यान रखना बीस परसेंट लाभ है तो बीस परसेंट ही उसने पानी मिलाया है, किसमें, दूध में। हाँ मिश्रण का पूछता तो सौ के हिसाब से अगर मैं करता तो सौ दूध बीस पानी, टोटल एक सौ बीस होता, तो सोलह से दो बटा तीन होता, तो वो भी हमारे ऑप्शन में नहीं है वैसे। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट जवाब है। तो इस तरह से ये बड़ा ही प्यारा इंपॉर्टेंट चैप्टर था हमारे लिए। मैं कहूंगा कि अगर आप इस चैप्टर को बार बार पढ़ेंगे तो आपकी सारी प्रैक्टिस बहुत आसान हो जाएगी। बस अब आपको डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन पढ़ने की, करने की टेक्निक्स आपको आनी चाहिए। वैसे मैंने सारी टेक्निक बता दी है, बस आपको प्रैक्टिस करनी है। क्वेश्चन आप जितना कर सकते हैं उतने क्वेश्चनों को आप निकालें, अपने दोस्तों से शेयर करें, क्योंकि आने वाले टाइम में काफ़ी सारी वैकेंसीज राजस्थान स्टेट लेवल पर भी आ सकती है। और इवन राजस्थान के लिए नहीं, किसी भी अगर आप बात करें किसी भी स्टेट में अगर मैथ्स का पेपर आ रहा है तो आप इन लेक्चर्स को आप उन अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। डेफिनेटली अभी तक हम कोई फॉर्मूला यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम किसी भी तरह का कोई रटने वाला कॉन्सेप्ट याद नहीं कर रहे हैं, हम केवल ईजी वे में क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। तो चलिए मैं आप लोगों से विदा चाहता हूं और फिर एक नए चैप्टर के साथ आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।